अब एक revision लेंगे अपन, revision अपन लेंगे पूरे full fledge IND AS 116 की, आराम से हौले हौले। मैंने जब बोला आराम से हौले हौले तो it is not a 20 minutes revision, no, it could be up to 1 hour. मतलब प्रॉपर एक revision लेंगे, प्रॉपर। हालांकि एक घंटा बहुत ज्यादा हो जाएगा, एक घंटे के अंदर अंदर हम पूरा revision खत्म करेंगे, देखते हैं कितना टाइम लगता है। So it is going to be a complete revision of 116 so that you will feel like कि हाँ, इतने बड़े भारी भरकम टॉपिक को हमने कंपाइल कर लिया अच्छे से, और कैसे कंपाइल करना है वो भी साथ साथ। पेन या पेंसिल साथ में रखिएगा, ठीक है, revision में आपको काम आएगा। तो हम कर रहे हैं शुरू revision, ठीक है। जो लेक्चर एंड करना है वो यहां पर एंड हो जाता है। हाँ, अब करते हैं हमारा revision शुरू। 116 लीजेस, वेटेज आपके सामने दिख रहा है, 5 टू 8 मार्क्स का है, मतलब ये छोड़ तो नहीं सकते, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सर 116 में हमने सबसे पहले क्या पढ़ा? 116 में हमने सबसे पहले पढ़ा था स्कोप ऑफ IND AS 116, मतलब 116 पांच जगह पर नहीं लगेगा, पांच जगहों पर 116 अप्लाई नहीं होगा, भले वो लीजेस होंगी। कौन कौन सी पांच जगह? Natural resources, oils, mineral, gas वगैरह, इन सबके लिए हम कोई भी अगर लैंड वगैरह एक्सप्लोर करने, ये सबको एक्सप्लोर करने के लिए अगर हम कोई प्रॉपर्टी लीज पर ले रहे हैं तो ये कवर नहीं होगा। बायोलॉजिकल असेट्स अगर हम लीज पर ले रहे हैं तो कवर नहीं होगा, आपको रीजन सामने लिखे हुए हैं, बार बार रिपीट नहीं करूंगा। Service concession agreement, service concession agreements क्या होते हैं? गवर्नमेंट और प्राइवेट पार्टी के बीच के एग्रीमेंट्स होते हैं जहां पर हम पब्लिक प्रॉपर्टी बनाएंगे गवर्नमेंट के बिहाफ पर और उसको मेंटेन करेंगे, लीज के फॉर्म में होता है वो, पर उसका एक सेपरेट डिस्कशन 115 में दिया गया है, कवर नहीं होगा। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को अगर मैं लीज पर ले रहा हूं तो वो भी IND AS 116 में कवर नहीं होगा, रीजन आपके सामने लिखा है। इसके अलावा अगर movies, motion picture films, video recordings, अगर इन सबका लीज पर, लीज पर लेन देन हो रहा है तो वो IND AS 38 में कवर होगा। पांच चीजों को हम 116 के लीजेस में कवर नहीं करते हैं, इनके ऊपर एमसीक्यू बनने के चांसेस हैं। आगे बढ़ने से पहले लीज की अकाउंटिंग क्या है? लेसी की बुक्स में अकाउंटिंग ऐसी कहती है कि भाई लेसी को आरओयू असेट बुक करना होता है और लीज लायबिलिटी बुक करना होता है। बट लेसी को दो एग्जम्पशन दिए गए हैं। लेसी को क्या एग्जम्पशन दिए गए? लेसी को कहा गया है कि अगर तुम्हारी शॉर्ट टर्म लीज है या फिर तुम्हारी लो वैल्यू लीज है तो तुम ये ROU asset account debit, lease liability credit, ये फालतू की चीजें मत करो, डिस्काउंटिंग डिस्काउंटिंग मत करो, इंटरेस्ट इंटरेस्ट फाइनेंस चार्जेस पास वास कुछ मत करो, सीधा तुम जो भी लीज रेंट पे कर रहे हो उसको एसएलएम बेसिस पर राइट ऑफ करो पीएनएल में, खत्म। एसएलएम बेसिस पर पीएनएल में राइट ऑफ करो। कब? जब तुम्हारी शॉर्ट टर्म लीज हो या फिर लो वैल्यू लीज हो। आइए, शॉर्ट टर्म लीज क्या होती है? अच्छा, बगल में मैंने लिखा हुआ है कि कौन कौन से क्वेश्चन आपको रेफर करने चाहिए मेरी क्वेश्चन बैंक के, तो अगर आपने नहीं लिखे हो तो लिख लेना। शॉर्ट टर्म लीज क्या होती है? शॉर्ट टर्म लीज मतलब ऐसी लीज जहां पर टोटल लीज टर्म 12 मंथ से ज्यादा ना हो, इंक्लूडिंग रिन्यूअल पीरियड।
Including renewal period. Short term जो लीज टर्म है वो 12 महीने से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये होती है आपकी short term lease. Short term lease का आपको एडवांटेज कब मिलेगा? जब आपको परचेज प्राइस ऑप्शन नहीं दिया गया है। अगर आपको परचेज प्राइस ऑप्शन दिया गया है, आप शॉर्ट टर्म लीज का एडवांटेज नहीं ले सकते, ये शॉर्ट टर्म मानी ही नहीं जाएगी, ठीक है। और कुछ नहीं है, बस यही है, that's it, बस यही है। अगर आपको लग रहा है कि आप रिन्यू करवा सकते हो 12 महीने के बाद, मतलब ये शॉर्ट टर्म नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया short term. Sir low value asset क्या होती है? लो वैल्यू असेट मतलब जहां पर जो असेट आप ले रहे हो लीज पर उसकी वैल्यू इमटेरियल है, बहुत ही लो है। फिर लीज टर्म कितना भी हो, 2 साल, 10 साल, 15 साल, 20 साल, कुछ भी हो, कोई दिक्कत नहीं है। पर अगर असेट जो आप लीज पर ले रहे हो वो बहुत ही इमटेरियल वैल्यू की है, जैसे ऑफिस फर्नीचर अगर छोटा मोटा है, या फिर ऑफिस इक्विपमेंट्स अगर है, लैपटॉप, मोबाइल, कंप्यूटर, ये सब अगर लीज पर ले रहे हो तो हो सकता है वो लो वैल्यू का है, तो आप उसके ऊपर एग्जम्पशन ले सकते हो। डायरेक्टली आप लीज रेंट को एसएलएम बेसिस पर बुक करो और ट्रीट चार्ज कर दो पी एंड एल में, आपको आरओयू असेट बुक करने की जरूरत नहीं है। सर लो वैल्यू के लिए कोई थ्रेशोल्ड डिफाइन है? नहीं, कोई थ्रेशोल्ड डिफाइन नहीं है। बस कंडीशन यह है कि आप सबलीज नहीं कर सकते। अगर आपने सबलीज किया तो आप लो वैल्यू असेट का, लो वैल्यू लीज का वो नहीं ले सकते, एग्जम्पशन नहीं ले सकते हैं। दूसरी चीज, जो लो वैल्यू असेट है वो इंडिपेंडेंट नेचर की होनी चाहिए, वो कैपेबल होना चाहिए खुद के आ, आ, अकेले अपने आप में यूटिलिटी उसकी होनी चाहिए, मतलब वो डिपेंडेंट नहीं होनी चाहिए किसी दूसरी असेट के ऊपर, उसी को मानेंगे, वहीं पर हम उसको लो वैल्यू असेट का अंदर अपन एग्जम्पशन लेंगे। शॉर्ट में मैंने आपको यहां पर डिस्कस किया था कि शॉर्ट टर्म लीज के अंदर परचेज प्राइस ऑप्शन नहीं होना चाहिए, सब लीज हो सकता है, आपको एग्जम्पशन मिल जाएगी। लो वैल्यू के अंदर परचेज प्राइस ऑप्शन हो सकता है पर सबलीज नहीं होना चाहिए, आपको एग्जम्पशन मिल जाएगी, ठीक है। हालांकि बाकी और चीजें इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको लो वैल्यू देखना है और शॉर्ट टर्म देखना है। तो इसमें ट्रीटमेंट क्या था? ट्रीटमेंट सिंपल सा था, आपको बुक्स ऑफ अकाउंट्स में आरओयू और लीज लायबिलिटी बुक नहीं करना है, डिस्काउंटिंग नहीं करनी है, फाइनेंस चार्जेस बुक नहीं करना है, आपको लीज रेंट को एसएलएम बेसिस पर राइट ऑफ करना है पीएनएल में, दैट्स it. फिर पार्ट टू शुरू हुआ। पार्ट टू के अंदर हमने देखा कुछ डेफिनेशंस को। सबसे पहली डेफिनेशन थी लीज की। लीज की डेफिनेशन के अंदर मैं कीवर्ड्स पे बात करूंगा सिर्फ। हमने दो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स देखे, पहला था राइट टू कंट्रोल और दूसरा था आइडेंटिफाइड असेट। वैसे तो कंट्रोल हम IND AS 38 में पढ़ के आए थे। IND AS 38 में हमने कंट्रोल का डेफिनेशन देखा था, power to obtain the economic benefits. अगर हमारे पास पावर है उस असेट को यूज करके इकोनॉमिक बेनिफिट्स ऑब्टेन करना, और दूसरा हमारे पास इतनी एबिलिटी है कि हम दूसरों को रेस्ट्रिक्ट कर सकें इस असेट को एक्सेस करने के लिए, तो हमें माना जाएगा कि हमारे पास कंट्रोल है। ऐसा ही कुछ मिलता जुलता उन्होंने यहां पर भी डिफाइन किया राइट टू कंट्रोल को, और बल्कि और डिटेल में। राइट टू कंट्रोल में उन्होंने बोला कि दो कंडीशन फुलफिल होंगी तो माना जाएगा कि लेसी के पास राइट टू कंट्रोल है। क्या वो दो कंडीशन? पहला, लेसी के पास substantial all economic benefits achieve करने का राइट है, तो यहां पर भी तो वही था, power to obtain economic benefits, यहां पर भी वही है, substantial all the economic benefits will be given to the lessee for the entire lease term. यहां बस मैंने आपको एक चीज समझाई थी कि याद रखना मेरे प्यारे, अगर असेट की लाइफ 10 साल है पर लीज टर्म अगर 2 साल है तो यहां पर दो साल के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इकोनॉमिक बेनिफिट्स देखना है, दस साल के हिसाब से नहीं। आप ये नहीं बोलोगे कि सर असेट तो दस साल की है, ये तो बस दो साल के इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिल रहे हैं सर, ये लीज नहीं है, लीज नहीं है। नहीं, आपको इकोनॉमिक लाइफ से कंपेयर नहीं करना है, आपको ये देखना है कि लीज टर्म दो साल का है ना, तो उन दो सालों में तो लेसी के पास पूरा राइट है ना असेट को यूज करने का, लेसी के पास एक्सक्लूसिव राइट्स है ना दो साल के लिए, हाँ तो ये लीज है, एक साल के लिए हाँ तो भी ये लीज है। तो पूरे लीज टर्म में एक्सक्लूसिव राइट सिर्फ लेसी के पास है। ऐसा नहीं कि लेसी बेचारा भीख मांग रहा है, अरे दे दे यार, दे दे यार, दे दे यार, असेट दे दे, कोई और भी असेट यूज कर रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इससे कहीं ना कहीं एक्सक्लूसिव राइट से ये दोनों बातें कवर हो जाती हैं कि बेनिफिट भी लेसी को मिल रहा है और किसी और के पास कोई अधिकार नहीं है लेसी के सिवा कि वो असेट को यूज कर सके। एट द सेम टाइम उन्होंने ये भी बताया था राइट टू कंट्रोल में कि लेसी के पास पावर होना चाहिए कि असेट को कैसे वो यूज करेगा वो खुद डिसाइड करेगा। Right to direct the use of the asset, direct the use of the asset में हमने देखा था how and for what purpose the asset will be use, कैसे यूज होगी, कब यूज होगी, ये लेसी डिसाइड करेगा। अगर ऐसा हो रहा है तो माना जाएगा राइट टू कंट्रोल है। राइट टू कंट्रोल के साथ साथ बोला गया था asset should be identified. Identified asset का मतलब होता है कि असेट फिजिकली डिस्टिंक्ट होनी चाहिए, पहली बात तो, ठीक है। और जो असेट लेसर को दी गई है, लेस, लेसर के द्वारा लेसी को दी गई है, तो लेसर के पास उस असेट को सब्सटीट्यूट करने के राइट्स नहीं होने चाहिए। और अगर सब्सटीट्यूट वो कर भी रहा है तो वो लेसी के बेनिफिट के लिए सब्सटीट्यूट कर रहा है, अपने बेनिफिट के लिए नहीं कर रहा है। लेसर असेट को चेंज कर सकता है अपनी मर्जी से और अपने खुद के बेनिफिट के लिए। अगर ये प्रूव हो पा रहा है तो इसका मतलब लेसर जब चाहे तब अपनी मन की मर्जी चला रहा है, और अगर वो अपनी मन की मर्जी चला रहा है तो लेसी के पास एक्सक्लूसिव बेनिफिट्स तो नहीं होने वाले, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक बेनिफिट्स तो नहीं मिलेंगे। इसका मतलब ये लीज नहीं है। अगर ऐसा है तो असेट आइडेंटिफाइड नहीं है, अगर असेट आइडेंटिफाइड नहीं है तो ये लीज कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। तो लेसर के पास सब्सटेंटिव सब्सटीट्यूशन राइट्स नहीं होने चाहिए। चलिए, सब्सटेंटिव सब्सटीट्यूशन राइट्स में मैंने यही बताया था कि लेसर की खुद की मर्जी नहीं चलेगी, और दूसरा लेसर अगर इकोनॉमिक बेनिफिट्स के लिए, अपने बेनिफिट्स के लिए अगर सब्सटीट्यूट कर रहा है तो माना जाएगा कि वो सब्सटीट्यूशन राइट्स है उसके पास। फिर हमने लीज टर्म डिस्कस किया था। लीज टर्म के अंदर तीन टर्म्स आते हैं, एक नॉन कैंसिलेबल, एक आता है कैंसिलेबल, एक आता है रिन्यूअल। नॉन कैंसिलेबल मतलब इन्फोर्सेबल कॉन्ट्रैक्ट, मतलब एक minimum serving period. Minimum serving period मतलब लेसर लेसी के बीच में क्या तीन साल का तो मिनिमम एग्रीमेंट होगा। इवन अगर तुम मान लो दो साल बाद लीज कैंसिल कर रहे हो तो मुझे तुम पूरा रेंट तीन साल का दोगे ही दोगे, मुझे कोई मतलब नहीं। अगर नहीं किया तो मैं कोर्ट में जाऊंगा तुम्हारे खिलाफ। वैसे ही लेसी बोलेगा कि तीन साल का तो कॉन्ट्रैक्ट आपको करना ही पड़ेगा, अगर बीच में आपने अगर दो साल के बाद कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल किया तो मैं आपके खिलाफ कोर्ट में जाऊंगा। तो ये एक इन्फोर्सेबल कॉन्ट्रैक्ट होता है, ये तो लीज टर्म के अंदर आता ही आता है, पर बाकी दो चीजें लीज टर्म के अंदर आ भी सकती हैं, नहीं भी आ सकती हैं। पहली चीज मैं बोलूंगा रिन्यूअल। रिन्यूअल क्या होता है? मिनिमम तीन साल का सर्विंग पीरियड है और हमने एग्रीमेंट तीन साल का किया है। लेसर ने लेसी को एक ऑप्शन दिया है कि तुम चाहो तो तीन साल बाद चाहो तो रिन्यू करवा लेना। अब रिन्यूअल पीरियड को क्या हमें लीज टर्म में लेना है? अगर लेसी को लगता है कि मैं रिन्यू करवाऊंगा, रिन्यू करने के चांसेस अच्छे खासे हैं, तो वो इस पीरियड को भी रिन्यू करवाऊंगा दो साल के लिए, तो वो दो साल को भी लीज टर्म में ऐड करेगा।
ठीक है, तो renewal period yes will be added if it is reasonably certain कि हम वो ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे। तीसरा होता है कैंसिलेबल पीरियड। कैंसिलेबल पीरियड मतलब लेसर बिना लेसी के कंसेंट के लीज टर्म कैंसिल कर सकता है, लीज कैंसिल कर सकता है उस पीरियड में, और लेसी भी बिना लेसर के कंसेंट के कैंसिल कर सकता है। दोनों एक दूसरे के ऊपर पेनल्टी भी चार्ज नहीं कर सकते, ये कॉन्ट्रैक्ट नॉन इन्फोर्सिएबल है। मतलब अगर मैं बोलूं कि लीज टर्म पांच साल का है, पांच में से तीन साल मिनिमम सर्विंग पीरियड है, चौथे पांचवें साल अपनी अपनी मर्जी से हम कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकते हैं बिना पेनल्टी के, इवन एक दूसरे के ऊपर हम कोर्ट केस भी नहीं करेंगे, तो उस पीरियड को, उस दो साल के पीरियड को बोलेंगे कैंसिलेबल पीरियड। सर इस कैंसिलेबल पीरियड को टोटल लीज टर्म में लेना चाहिए क्या? ये तभी लेना चाहिए जब श्योरिटी है कि सामने वाला कैंसिल नहीं करेगा और मैं तो नहीं करूंगा, वो भी कैंसिल नहीं करेगा, मैं भी नहीं करूंगा, तो मैं लूंगा कि भाई पता है मुझे कि नहीं वो किसी और को असेट नहीं देगा और मैं भी ये यूज करूंगा कैंसिलेबल पीरियड के दौरान भी, तो फिर मैं इस पीरियड को कंसिडर करूंगा, नहीं तो मैं इस पीरियड को कंसिडर नहीं करूंगा। ठीक है, चलिए एक बात और मैंने करवाई थी, non consecutive period of time को भी लीज टर्म में लिया जा सकता है। साल में मैं सिर्फ तीन महीने आपकी एसेट यूज करूंगा, ऐसा मैं दस साल तक करूंगा, तो three multiply by ten, thirty months is the lease term. ठीक है, कैंसिलेबल लीज मैंने जो अभी समझाया वैसे ही वही यहां पर लिखा हुआ है। तो ये था डेफिनेशन पार्ट। आगे बढ़ने से पहले यहां तक कोई डाउट? टेल मी, आगे बढ़ने से पहले यहां तक कोई डाउट? मेरा चैलेंज है आपको revision के एंड पर यह रियलाइज हो जाएगा कि हाँ यार हम कुछ नहीं भूले, सब चीजें जो थी पिछले कुछ टाइम से जो हमारा बीच में गैप हो गया था वो सब हमें वापस याद आ रहा है। ठीक है, बिल्कुल टेंशन मत लेना। चलो आगे बढ़ते हैं। वेट, अब अगली बात जो कि बहुत जरूरी है, यस पार्ट थ्री, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, लेसी की बुक्स ऑफ अकाउंट्स में अकाउंटिंग ट्रीटमेंट लीज का क्या होगा। बहुत ही सिंपल है। लेसी क्या करेगा, लेसी कमेंसमेंट ऑफ लीज पर एक एंट्री पास करेगा, ROU asset account debit to lease liability, ROU asset account debit to lease liability. ROU asset क्यों? क्योंकि उतने टाइम के लिए लेसी के पास एक्सक्लूसिव राइट्स है, लेसी के पास राइट टू कंट्रोल है जो अभी भी पढ़ा के आया मैं। और लीज लायबिलिटी क्यों? क्योंकि लेसी जो है वो धीरे धीरे पेमेंट करेगा, तो एक तरीके से लोन है वो, is a kind of loan. तो वो दो चीजें होंगी। अब इसमें सबसे पहले लीज लायबिलिटी पर बात करेंगे। लीज लायबिलिटी कैसे बुक करेंगे? लीज लायबिलिटी बुक करेंगे प्रेजेंट वैल्यू पर। किसका present value? Present value of future payments. कौन से फ्यूचर पेमेंट्स? Lease payments. तो present value of lease payments, present value of lease payments.
प्रेजेंट वैल्यू करने के लिए डिस्काउंटिंग रेट कौन सा लेंगे? या तो interest rate implicit in lease या तो लेसी का इंक्रीमेंटल बोरोइंग रेट। उसके बारे में अपन नीचे बात करेंगे बाद में। तो लेसी क्या करेगा, जितना भी वो पेमेंट करने वाला है लीज पेमेंट, उन सबको प्रेजेंट वैल्यू पर रिकॉर्ड करेगा। That is the lease liability आज के पॉइंट पे। सर वो क्या क्या पेमेंट करने वाला है, लीज पेमेंट में क्या क्या आता है? लीज पेमेंट में कुल मिला के लीज पेमेंट में छह टाइप्स, छह, छह चीजें आएंगी। पहला फिक्स, हर साल एक एक लाख रुपए दूंगा फिक्स। दूसरा in substance fix, in substance fix मतलब दिख तो रहा है कि वो वेरिएबल है पर वो वेरिएबल नाम का है, वो है fix, in substance fix payment. तीसरा variable lease rent depending upon index और रेट। चौथा जीआरवी, जीआरवी, जीआरवी तभी आएगा जब हम असेट को वापस करेंगे। पांचवा purchase price option, purchase price option तभी आएगा जब हम असेट को वापस नहीं करेंगे, हम असेट खरीद लेंगे लास्ट में तो ही वो पेमेंट आएगा। और छठा पेनल्टी, अगर हम, अगर हम कैंसिलेबल पीरियड में, अगर हम कैंसिलेबल पीरियड के अंदर लीज को कैंसिल कर रहे हैं तो हमें पेनल्टी भरनी पड़ेगी। तो पेनल्टी तभी आएगी जब हमें पता है कि हम मिनिमम कॉन्ट्रैक्ट पीरियड को भी सर्व नहीं कर पा रहे हैं, वापस करने वाले असेट को। तो ये छह पेमेंट्स आपके लीज पेमेंट में आएंगे। छह के छह आएंगे नहीं, छह में से आएंगे, ठीक है। अच्छा क्या नहीं आएगा? Variable lease rent not depending upon index और रेट, जैसे depending upon kilometre, depending upon units produce, soap वगैरह जो मैंने क्वेश्चन करवाया था, तो वेरिएबल लीज पेमेंट आपका लीज पेमेंट में नहीं आएगा, इसको डायरेक्टली पी एंड एल में चार्ज करेंगे। इसके अलावा अगर आप कोई पेमेंट एडिशनल कर रहे हो फॉर गुड्स एंड सर्विस, मतलब फॉर नॉन लीज कंपोनेंट, तो वो भी आपका लीज पेमेंट में नहीं आएगा। तो आपने क्या किया, आपने टोटल लीज पेमेंट का प्रेजेंट वैल्यू निकाला और आपका लीज लायबिलिटी आ गया, सिंपल, ठीक है। अब आरओयू एसेट क्या होता है? आरओयू एसेट भी क्या सर सेम अमाउंट पे आएगा? रुक जाओ, आरओयू एसेट में ये चार कंटेंट आएंगे। ये चार कौन कौन से? एक तो जो लीज लायबिलिटी का आपने इनिशियल अमाउंट निकाला एज इट इज वो, प्लस जो आपने एक डाउन पेमेंट पे किया है अभी के अभी ऑलरेडी, क्योंकि लीज लायबिलिटी में आपने डीपी नहीं लिया होगा। लीज लायबिलिटी का मतलब है remaining lease payment, remaining lease payment, तो डीपी आप ऑलरेडी पे कर चुके हो, वो आप ऐड कर दोगे आरओयू में। इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट जो आप अलग से पे कर रहे हो, खर्चा कर रहे हो, वो लेसर को पे नहीं कर रहे हो, दुकान के ऊपर खर्चा कर रहे हो, जो प्रॉपर्टी लिया उसके ऊपर खर्चा कर रहे हो। और present value of dismantling cost, ये वही है IND AS 16 वाली। आप इन चारों चीजों को ऐड करोगे तो आरओयू का कॉस्ट आ जाएगा। आरओयू में क्या नहीं आएगा? आरओयू में ये चीज नहीं आएगी। अगर आप आरओयू के ऊपर, मतलब उस लीज असेट के ऊपर कुछ ऐसे खर्चे कर रहे हो जिसको इंप्रूवमेंट के खर्चे बोलते हैं, पर उन खर्चों से आपको बेनिफिट लीज टर्म खत्म होने के बाद भी मिलता रहेगा, मतलब आप उन इंप्रूवमेंट्स को, उन एक्सपेंसेस को सेपरेटली यूज कर पाओगे, तो आप उसको आरओयू में ऐड ना करके आप उसको सेपरेट पीपी बनाओगे। तो ये हो गया आपका आरओयू असेट। एंट्री क्या होती है? आरओयू असेट अकाउंट डेबिट, जो कि हमने ये चार में प्लस किया, टू लीज लायबिलिटी जो कि हमने यहां निकाला, to bank down payment, to bank initial direct cost, to provision for dismantling, क्योंकि वो प्रोविजन फॉर डिसमेंटलिंग की एक लायबिलिटी बनानी पड़ती है, आप जानते हो IND AS 16 में हमने पढ़ा था।
इस तरीके से आपका आरओयू असेट आता है। ये सब चीजें वही है जो अभी हमने डिस्कस किया, इनको मुझे डिस्कस करने की जरूरत नहीं है, ये वही वही सब आइटम्स हैं। हाँ, डिस्काउंटिंग रेट सर कौन सा लेना है? फर्स्ट प्रायोरिटी में आपको डिस्काउंटिंग रेट लेना है आईआरआई, अगर क्वेश्चन में दिया हो तो। अगर क्वेश्चन में नहीं दिया है तो इंक्रीमेंटल बोरोइंग रेट आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा, ठीक है। आईआरआई क्या होता है वो लेसर के टाइम पे मैं समझाऊंगा, अभी नहीं समझाऊंगा। ये मैंने आपको ओरिजिनली में लेक्चर में मैंने आपको बोला था कि मैं आपको लेसर के टाइम पे समझाऊंगा, छोड़ दो उसको। इंक्रीमेंटल बोरोइंग रेट क्या होता है? अगर लेसी इन्हीं शर्तों पर, जिस टाइप से वो लीज की शर्तें रख रहा है, अगर इन्हीं शर्तों पर वो एडिशनल लोन लेता तो उसको कितने इंटरेस्ट पर लोन मिलता, उस रेट को, रेट ऑफ इंटरेस्ट को बोलते हैं इंक्रीमेंटल बोरोइंग रेट। चलिए, ये हो गया आपका लीज लायबिलिटी कैसे बुक हुआ और आरओयू कैसे बुक हुआ। बैलेंस शीट डेट पर आप क्या करोगे? बैलेंस शीट डेट पर आप आरओयू असेट को जस्ट लाइक पीपीई की तरह एक असेट मानोगे, उसको आप कॉस्ट मॉडल या फिर रिवैल्यूएशन मॉडल के हिसाब से लेके जाओगे IND AS 16 में। प्रॉपरली आप उसके ऊपर डेप्रिसिएशन लगाओगे। डेप्रिसिएशन वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। डेप्रिसिएशन का पीरियड कितना होगा? अगर परचेज प्राइस ऑप्शन लिया है और आपको पता है कि परचेज करोगे तो डेप्रिसिएशन लगाओगे for the entire useful life of the asset, no lease term. जबकि अगर आप परचेज प्राइस ऑप्शन नहीं ले रहे हो तो फिर डेप्रिसिएशन का पीरियड क्या होगा? लीज टर्म और useful life, whichever is lower, whichever is lower. मतलब आपका लीज टर्म पांच साल का है पर यूजफुल लाइफ है ही चार साल की, तो आप चार साल में आपकी एसेट खत्म हो जाएगी, तो आपका डेप्रिसिएशन पीरियड चार साल का होगा, ठीक है। तो आप आरओयू को नॉर्मल पीपीई की तरह ट्रीट करोगे, ठीक है। फिर लीज लायबिलिटी का क्या करोगे? लीज लायबिलिटी के लिए आप ये टेबल बनाओगे। लीज लायबिलिटी जो आपने निकाली बिगनिंग में, उसके ऊपर आप इंटरेस्ट बुक करोगे, वो ऐड हो जाएगा, फिर आप पेमेंट करोगे ईयर एंड पे और फिर आपका क्लोजिंग आ जाएगा। हाँ, पर अगर मान लीजिए क्वेश्चन में बिगिनिंग ऑफ द ईयर में पेमेंट करना है तो टोटल में से पहले पेमेंट किया जाएगा। मैंने आपको बताया था कि पहले पेमेंट का कॉलम आएगा, फिर जो रिमेनिंग बैलेंस बचेगा इंटरेस्ट उस पर निकलेगा, याद होगा आपको। क्वेश्चन के अंदर अगर ना बोला जाए कि पेमेंट कब कर रहे हैं, बिगिनिंग में कि एंड में, तो हमेशा मानोगे बिगिनिंग में। क्या सर आपने ये लिखवाया था कहीं? शायद नहीं लिखवाया था, अभी लिख लीजिए कि अगर पेमेंट के बारे में कुछ ना लिखा हो तो हमेशा बिगिनिंग में माना जाएगा। Payment in beginning if nothing specified in question. तो इस तरीके से आप निकालोगे। बस ये है कि ईयर एंड के लिए थोड़ा सा फॉर्मेट अलग है और बिगनिंग के लिए अलग है। बिगनिंग में क्या होगा, ओपनिंग लायबिलिटी में से पहले पेमेंट माइनस करोगे, फिर जो रिमेनिंग बैलेंस बचेगा उसके ऊपर इंटरेस्ट लगाओगे, उसको प्लस करोगे तो क्लोजिंग आ जाएगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, सबको समझ में आया कि नहीं? आगे लेसी के पी एंड एल में क्या क्या जाएगा? लेसी के पी एंड एल में डेप्रिसिएशन जाएगा, आरओयू के ऊपर जो लगाया गया, इंटरेस्ट एक्सपेंस जो उसने ये वाला निकाला वो आएगा, वेरिएबल लीज पेमेंट जो depending upon not depending upon index और रेट होते हैं वो डायरेक्टली पी एंड एल में जाते हैं वो आएगा, आरओयू एसेट का वो इंपेयरमेंट कर सकता है, इंपेयरमेंट का मैं आपको सेपरेट इंडेक्स पढ़ाने वाला हूं। और लास्ट में अगर लीज लायबिलिटी में कोई बदलाव हो रहे हैं because of रीमेजरमेंट तो वो भी आ सकता है, वो मैं अभी डिस्कस करूंगा।
हमने फॉरेन करेंसी पर एक बहुत बढ़िया डिस्कशन किया था, प्रैक्टिकल एग्जांपल भी मैंने आपको रेफर करवाया था, मैंने उसका यहां पर स्टेप्स लिख के रखे हैं। अगर आपका फॉरेन करेंसी लीज है, मतलब आप पेमेंट कर रहे हो फॉरेन करेंसी में, ठीक है, फॉरेन करेंसी लीज है, पर इंडिया में अकाउंटिंग करनी है, तो आप कैसे करोगे? दो हिस्से, इनिशियल रिकॉग्निशन, सबसीक्वेंट मेजरमेंट। अच्छा मैं आपको बता दूं, बहुत सारे बच्चे अभी जब बुक आपको प्रिंट होके आएगी तो उस प्रिंट में आपको ये ऑलरेडी प्रिंटेड मिलेगा, ये वाला चीज ऑलरेडी प्रिंटेड मिलेगा, don't worry, यहां मैंने लिखा हुआ है पर वो प्रिंट होके मिलेगा। तो इनिशियल रिकॉग्निशन कैसे करोगे? इनिशियल रिकॉग्निशन आप लीज पेमेंट फॉरेन करेंसी में कर रहे हो, तो जो आप फॉरेन करेंसी में लीज पेमेंट कर रहे हो ना, आप पहले उनकी डिस्काउंटिंग भी फॉरेन करेंसी में ही करोगे। अरे लीज लायबिलिटी की डिस्काउंटिंग करते हैं ना, यहां पर लीज लायबिलिटी की डिस्काउंटिंग करते हैं ना, तो डिस्काउंटिंग आप फॉरेन करेंसी में ही करोगे, फॉरेन करेंसी में ही उनकी डिस्काउंटिंग करोगे, जो भी आपको डिस्काउंट रेट दिया जाएगा। पर जो फिर जो वैल्यू स्टेप वन में आएगी उसको ट्रांसलेट करोगे, फाइनल अमाउंट जो यहां से मिला ये है आपका is equal to final amount. जो फाइनल अमाउंट आया आपका उसको आप ट्रांसलेट करोगे फॉरेन करेंसी से फंक्शनल करेंसी, फंक्शनल मतलब इंडियन करेंसी में ट्रांसलेट करोगे, कौन से रेट पर? Exchange rate on the lease commencement date, जिस दिन लीज स्टार्ट हुआ उस दिन का जो एक्सचेंज रेट होगा उस दिन पर आप कन्वर्ट करोगे और एंट्री करोगे ROU account debit to lease liability उस इंडियन रुपीस में। तो पहले फॉरेन करेंसी में ही पूरी डिस्काउंटिंग हो जाएगी, लीज लायबिलिटी फॉरेन करेंसी में निकल जाएगी और उसको ट्रांसलेट करेंगे एक सिंगल रेट पर। बैलेंस शीट डेट पर क्या होगा? बैलेंस शीट डेट पर तीन बातें होंगी। सबसे पहले आप निकालोगे इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट आप ओरिजिनली फॉरेन करेंसी में ही निकालोगे, calculate interest in foreign currency, पहले फॉरेन करेंसी में ही इंटरेस्ट निकालोगे। सर फॉरेन करेंसी में कैसे निकालें? अरे भाई आपके पास जो लाइबिलिटी आई थी ये वाली, ये वाली, ये वाली स्टेप नंबर वन वाली final amount in foreign currency, ये जो लाइबिलिटी आई थी इसी के ऊपर इंटरेस्ट निकलेगा, इसी के ऊपर इंटरेस्ट निकलेगा फॉरेन करेंसी में ही, और उस इंटरेस्ट को आप एवरेज रेट पर कन्वर्ट कर दोगे। एवरेज क्यों? क्योंकि रेवेन्यू आइटम है, रेवेन्यू आइटम हमेशा एवरेज रेट पर कन्वर्ट होता है IND AS 21 के हिसाब से। फिर आप ईयर एंड पे या ईयर के बिगिनिंग में डिपेंड करता है लीज रेंट कब पे कर रहे हो, जब भी लीज रेंट पे करोगे उसको आप उसी दिन के एक्चुअल रेट पर कन्वर्ट कर दोगे। तो एक तो आपने इंटरेस्ट निकाल लिया, एवरेज रेट पर कन्वर्ट किया, पेमेंट किया आपने फॉरेन करेंसी में, एक्चुअल रेट पे कन्वर्ट कर दिया, आपकी फिर आ जाएगी क्लोजिंग बैलेंस। क्लोजिंग बैलेंस आपका फॉरेन करेंसी में आ जाएगा। सर फॉरेन करेंसी में कैसे आएगा क्लोजिंग बैलेंस? फॉरेन करेंसी में ऐसे आएगा, फॉरेन करेंसी में ऐसे आएगा। एक आपकी opening lease liability foreign currency में होगी, फिर आप इंटरेस्ट निकालोगे फॉरेन करेंसी में, फिर आप पेमेंट करोगे, पेमेंट करोगे फॉरेन करेंसी में, तो आपका क्लोजिंग बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस भी फॉरेन करेंसी में ही आ जाएगा। उसको आपको कन्वर्ट करना है क्लोजिंग एक्सचेंज रेट से, बैलेंस शीट डेट पर जो एक्सचेंज रेट होगा, एक्सचेंज रेट होगा उससे कन्वर्ट करना है। तो यहां पर रुपी में वैल्यू आ जाएगी। जब रुपी में वैल्यू आएगी तो यहां पर कुछ ना कुछ अकाउंट में डिफरेंस आएगा और उस डिफरेंस को आप पी एंड एल में बुक कर लोगे, उस डिफरेंस को आप पी एंड एल बुक करोगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो calculate closing balance in foreign currency first and translate into closing rate. आप उसको क्लोजिंग रेट में ट्रांसलेट करोगे, फिर आपको डिफरेंस आएगा आपका पी एंड एल में। तो ये था आपका फॉरेन करेंसी वाला। I hope आपको समझ में आ गया होगा। फॉरेन करेंसी के अंदर मैंने आपको एक क्वेश्चन भी करवाया था, याद है आपको? अगर आप लोगों ने लिख के रखा है तो यहां पर मुझे बता देना, मैं भी लिख लूंगा, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। हमने फॉरेन करेंसी के ऊपर एक क्वेश्चन किया था, हमने फॉरेन करेंसी के ऊपर एक क्वेश्चन किया था, मैंने मस्ट do question में भी डाला रखा था। चलिए एनीवेज आगे बढ़ते हैं, बेटर रहेगा।
फिर अपन बात करेंगे लीज लायबिलिटी का remeasurement. Sir lease liability record कर ली, हर साल हम ये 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 वाली वर्किंग करते हैं, ओपनिंग इंटरेस्ट पेमेंट क्लोजिंग, फिर opening interest payment closing, opening interest payment closing. Sir ये हुआ कि इसके बाद ना यहां पर कुछ सिचुएशन बदल गई, चौथे साल में ना फोर्थ ईयर में चेंज हो गई सिचुएशन। क्या सर कुछ बदलाव हो रहे हैं, लीज टर्म में चेंजेस हो रहे हैं, परचेज प्राइस ऑप्शन पहले नहीं लिया था अब लग रहा है कि हम ले रहे हैं, रिन्यूअल पीरियड पहले नहीं लिया था अब ले रहे हैं, या पहले लिया था अब नहीं ले रहे हैं, या डिस्काउंटिंग रेट चेंज हो रहा है, या जीआरवी चेंज हो रहा है, या इंडेक्स चेंज हो रहा है, या वेरिएबल लीज पेमेंट चेंज हो रहा है because of change in index, कुछ भी बदलाव हो रहे हैं, इन सब्सटेंस फिक्स पेमेंट चेंज हो रहा है। तो इन बदलावों के कारण हमारी सर लीज लायबिलिटी भी तो बदलेगी ना। ये जो लीज लायबिलिटी हमने इनिशियली निकाली थी और ये टेबल बना बना के बना बना के तीन सालों में जो क्लोजिंग बैलेंस आ रहा है सर उसमें भी तो बदलाव आएगा ना, उसको कहते हैं रीमेजरमेंट। रीमेजरमेंट की एक सबसे बड़ी खास बात यह है, no change in original terms and conditions. Original terms and conditions आज भी वही है, ओरिजिनल टर्म्स एंड कंडीशन में कोई बदलाव नहीं हो रहा है। ओरिजिनल टर्म्स में लिखा था कि लेसर मुझे रिन्यूअल पीरियड दे रहा है, रिन्यूअल ऑप्शन दे रहा है, मैंने कंसीडर नहीं किया था शुरू में, मेरा पांच साल का मैंने लीज कंसीडर किया था, दो साल का मुझे रिन्यूअल पीरियड का ऑप्शन दे रहा था, मतलब सात, पर मैंने बोला नहीं नहीं दो साल नहीं सिर्फ पांच, पर आफ्टर सम टाइम मुझे लग रहा है नहीं नहीं वो दो साल ले लेने चाहिए। तो ओरिजिनल टर्म्स में उसने मुझे ऑलरेडी दे दिए थे, परचेज प्राइस ऑप्शन मुझे ओरिजिनल टर्म्स एंड कंडीशन में दे दिए थे, मैंने नहीं लिया था, ठीक है। जीआरवी वो तो एक्सपेक्टेड है, हम उस पर क्या वो वो तो चेंज हो ही सकती है। तो ओरिजिनल टर्म्स एंड कंडीशन में और कोई बदलाव नहीं हो रहा है, उसको कहते हैं रीमेजरमेंट। रीमेजरमेंट के केस में सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि डिस्काउंटिंग रेट कौन सा ले, पुराना वाला डिस्काउंटिंग रेट ही कंटिन्यू करें या नया वाला डिस्काउंटिंग रेट लें जिस दिन रीमेजरमेंट हो रहा है। तो मैंने यहां पर आपको एक बहुत ही सिंपल चीजें बताई थी कि अगर आपके जो बदलाव हैं आपको वो देखना है कि वो मार्केट रिलेटेड चेंजेस हैं कि नॉन मार्केट रिलेटेड चेंजेस हैं। अगर नॉन मार्केट चेंजेस हैं मतलब वो आप अपनी इच्छा से चेंज कर रहे हो, जैसे परचेज प्राइस ऑप्शन पहले नहीं लिया था अब ले रहे हैं, ये तो नॉन मार्केट चेंज है, या आप, आप अपनी इच्छा से चेंज ये ले रहे हो, रिन्यूअल पीरियड में चेंजेस कर रहे हो, लीज टर्म में बदलाव कर रहे हो, ठीक है ना, तो ये आप अपनी इच्छा से कर रहे हो, आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी, आप नया डिस्काउंटिंग रेट लोगे। पर यहीं पर ऐसे बदलाव जो आपके हाथ में नहीं है, ठीक है ना, आपके हाथ में नहीं है, सृष्टि ने बदल दिया, ठीक है सर, सृष्टि कौन, अबे सृष्टि संसार, हाँ वहीं से बदल गया, हम क्या करें, तो वो फिर आपके हाथ में नहीं है, तो आप ओरिजिनल डिस्काउंटिंग रेट को ही कंटिन्यू करोगे। सर अगर दोनों के दोनों चेंज साथ में हुए तो फिर आप रिवाइज डिस्काउंटिंग रेट लोगे। इसमें मैंने आपको स्टेप्स लिखवाई थी, ये स्टेप्स भी प्रिंटेड बुक के अंदर प्रिंट करके आएंगी, पर यहां पर फिलहाल लिखी हुई है। क्या, सबसे पहले जिस दिन रीमेजरमेंट करना है उस दिन का लीज लायबिलिटी का कैरिंग अमाउंट निकाल लो, उस दिन लीज लायबिलिटी का बुक वैल्यू निकाल लो कितना है।
स्टेप टू, जो नई टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, मतलब जो न्यू चेंजेस हैं, उन चेंजेस के अकॉर्डिंग आप रिवाइज्ड लीज रेंट निकालो, लीज लायबिलिटी निकालो विथ ओरिजिनल और revise discounting rate as the case में भी जो भी हमने अभी डिस्काउंट, अ, डिस्कशन किया, तो आप रिवाइज लीज लायबिलिटी निकाल लो, कंपेयर करो carrying amount of lease liability से, या तो लीज लायबिलिटी बढ़ेगी या तो गिरेगी, इंक्रीज होगी या तो डिक्रीज होगी, और उस इंक्रीज डिक्रीज को आप आरओयू के अंदर ले जाओगे। किसके अंदर ले जाओगे? आरओयू के अंदर। Calculate increase decrease in lease liability and compare step one and step two, ठीक है। फिर आ, अगर इंक्रीज हो रहा है तो ROU to lease liability, decrease हो रहा है तो lease liability to ROU. ROU maximum कम होते होते जीरो तक आएगा, अगर उससे और ज्यादा डिक्रीज हो रही है तो वो पी एंड एल में जाएगा, जो कि मैंने यहां पर लिखा हुआ है। चेंज इन लीज लायबिलिटी मतलब decrease after adjusting ROU if ROU reduce to zero. तो रीमेजरमेंट के अंदर आपको जो भी चेंजेस करने हैं वो आरओयू में करने, पर अगर आरओयू खत्म हो जाए उसके बाद भी चेंजेस हो रहे हैं तो वो पी एंड एल में जाएगा। I hope आपको समझ में आ गया। This was remeasurement. इसके ऊपर मैंने एक क्वेश्चन 213 यहां पर नोट करके रखवाया है आपको, वो कर लेना, मतलब वो एक बार देख लेना। दूसरा क्वेश्चन नंबर 206 भी नोट करवाया है, वो भी एक बार देख लेना। मुझे बताओ यहां तक कोई दिक्कत? टेल मी गाइस, यहां तक कोई दिक्कत है क्या? नहीं? ठीक है, आगे बढ़ सकते हैं। यस, आगे हमने क्या पढ़ा था? आगे हमने कुछ पहले तो छुटपुट छुटपुट पॉइंट्स पढ़े थे सर। आगे ये था, आगे ये था कि सर ये अभी लेसी की बातें चल रही है, लेसर की नहीं। Sir lease of multiple assets, lease of multiple assets मतलब एक ही कॉन्ट्रैक्ट के अंदर अगर मल्टीपल असेट्स हैं तो हमें इसको सिंगल लीज मानना है कि हमें इसको सेपरेट सेपरेट करना है, हमें इसको मल्टीपल लीजेस मानना है। तो हम इसको बेसिकली क्या करेंगे, each asset shall be treated as separate lease component. हर सिंगल सिंगल लीज, अलग अलग लीज मानना है, सेपरेट सेपरेट करना है। कब? जब दो कंडीशन फुलफिल हो जाए। क्या? जो भी असेट है उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर हर एक असेट इंडिविजुअली कैपेबल है इंडिविजुअल बेनिफिट्स देने के लिए, वो असेट किसी दूसरी असेट, उसी कॉन्ट्रैक्ट की दूसरी असेट के ऊपर निर्भर नहीं है। अगर वो असेट दूसरे सेम कॉन्ट्रैक्ट की दूसरी असेट पर निर्भर है, डिपेंडेंट है, मतलब ये सिंगल कॉन्ट्रैक्ट है। अलग अलग कॉन्ट्रैक्ट माना जाएगा अगर हर एक असेट इंडिविजुअली आपको बेनिफिट दे सकती है तो। दोनों कंडीशन पढ़ोगे आपको मतलब एक ही लगेगा। तो अगर ऐसा है तो आप उसको सेपरेट सेपरेट लीज मानोगे। कॉन्ट्रैक्ट कॉम्बिनेशन उल्टा, अलग अलग कॉन्ट्रैक्ट किए सेम लेसर के साथ, कॉन्ट्रैक्ट वन, कॉन्ट्रैक्ट टू, कॉन्ट्रैक्ट थ्री, तीनों कॉन्ट्रैक्ट को मर्ज करके सिंगल लीज मान लें क्या, या तीनों कॉन्ट्रैक्ट को मर्ज करके, मर्ज ना करें, अलग अलग माने, तो आप सिंगल मान सकते हो, सिंगल कॉन्ट्रैक्ट मान सकते हो अगर तीनों में से कोई एक कंडीशन फुलफिल हो जाए। पहला, या तो सिंगल पैकेज, तीनों कॉन्ट्रैक्ट का मिलकर एक ही पैकेज डिसाइड हुआ है, सिंगल पैकेज है, सिंगल पैकेज है मतलब लीज रेंट एक सिंगल है, भले असेट आपस में रिलेटेड टू ईच अदर हो नहीं हो।
या फिर एक असेट का कंसीडरेशन दूसरे के परफॉर्मेंस या दूसरे के कंसीडरेशन पर डिपेंड करता है कि तुमने मेरा अभी तक वो वाला काम नहीं किया तो मैं तुम्हें इसका रेंट नहीं दूंगा, इसका मैं तुम्हें पूरा पेमेंट नहीं करने वाला हूं क्योंकि तुमने मेरा वो वाला काम कंप्लीट नहीं किया है। अगर ऐसा कोई सिचुएशन है, मतलब ये आपस में डिपेंडेंट है, तो एक ही सिंगल कॉन्ट्रैक्ट मानना पड़ेगा। या तो तीसरा, जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स में जितनी भी असेट्स हैं वो सब कनेक्टेड टू ईच अदर हैं और वो एक सिंगल प्रोजेक्ट के लिए बनाई जा रही हैं, वो एक सिंगल प्रोजेक्ट के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया जा रहा है। मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट है अलग अलग, दिखते अलग अलग हैं, पर वो एक सिंगल ऑब्जेक्टिव के लिए किया गया है। अगर सिंगल ऑब्जेक्टिव की तरह दिख रहा है तो भी आप उसको सिंगल कॉन्ट्रैक्ट मानोगे। तीनों में से कोई भी एक कंडीशन फुलफिल होगी तो माना जाएगा कि एक कॉन्ट्रैक्ट को कंबाइन करके एक सिंगल मान लो। ठीक है, यहां तक तो फिर भी ठीक है। ये दो जो शुरू के हैं वो एमसीक्यूज के लिए थोड़े इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, but lease non lease component बहुत इंपॉर्टेंट था। यहां मैंने आपको याद होगा बहुत अच्छे से मैंने डिस्कशन करवाया था। तो लीज नॉन लीज कंपोनेंट क्या है? बेसिकली एक ही कॉन्ट्रैक्ट के अंदर लीज पार्ट और नॉन लीज पार्ट आ सकता है। सर नॉन लीज पार्ट मतलब मैं आपसे गुड्स एंड सर्विसेज भी खरीद रहा हूं, मैं आपसे मशीन ले रहा हूं, मशीन के साथ साथ उसके गुड्स भी ले रहा हूं, मशीन से मैन्युफैक्चर होने वाले गुड्स भी ले रहा हूं, मैं आपसे ट्रक ले रहा हूं, ट्रक के साथ साथ ड्राइवर की सर्विस भी ले रहा हूं। तो इसको बोलते हैं non lease component. Non lease component को हमें लीज से अलग करके अलग रिकॉर्ड करना होता है, वो लीज 116 में कवर नहीं होता है। सबसे पहले तो ये यहां पर सबसे पहले हमने हमने आपको पढ़ाया था कि लेसी को एक शॉर्टकट दिया गया है, प्रैक्टिकल एक्सपीडिएंट जिसको बोलते हैं शॉर्टकट, कि लेसी चाहे तो वो लीज नॉन लीज को अलग अलग ना करके पूरे कॉन्ट्रैक्ट को लीज मान सकता है, उसके पास चॉइस है, वो चाहे तो लीज नॉन लीज को अलग अलग ना माने, वो सिंगल लीज कंपोनेंट मान सकता है, वो चाहे तो। अगर वो ऐसा करेगा तो फिर उसको कुछ बाइफर्केशन करने की जरूरत नहीं है, ये सिर्फ ऑप्शन लेसी के पास है। दूसरा मैंने बोला था कि नॉन लीज कंपोनेंट वही होगा जिससे हमें एक्स्ट्रा गुड्स एंड सर्विस मिल रही है। अगर मैं कुछ ऐसा कोई पेमेंट कर रहा हूं जिससे मुझे कोई एडिशनल गुड्स एंड सर्विस नहीं मिल रहे तो वो नॉन लीज कंपोनेंट नहीं है। जैसे प्रॉपर्टी टैक्सेस, अगर मान लीजिए मैंने प्रॉपर्टी को किराए पर लिया, साथ साथ मैं प्रॉपर्टी टैक्सेस पे कर रहा हूं, तो मैं बोलूंगा प्रॉपर्टी टैक्स ये तो अलग है, ये तो रेंट से अलग है। नहीं, क्या प्रॉपर्टी टैक्स पे करने से मुझे कोई एडिशनल गुड्स एंड सर्विस मिल रहा है? नहीं। तो नॉन लीज कंपोनेंट में वो कोई पेमेंट नहीं आएगा जिसके अगेंस्ट मुझे गुड्स एंड सर्विस नहीं मिल रहे। मान लो लेसी ने डिसाइड किया कि मुझे नॉन लीज कंपोनेंट को अलग करना है, कैसे करेंगे? लीज का standalone price, non lease component का स्टैंडअलोन प्राइस। अगर खाली खाली लीज लेता, असेट को लीज पर लेता, ड्राइवर नहीं लेता, तो कितने चार्जेस लगते हैं, और खाली खाली ड्राइवर के कितने चार्जेस हैं, दोनों के स्टैंडअलोन सेलिंग प्राइस के प्रपोर्शन में मैं अपने टोटल कंसिडरेशन को अलोकेट करूंगा, अलग अलग कर दूंगा। ठीक है, नॉन लीज वाला पार्ट की अकाउंटिंग अलग होगी और लीज वाले पार्ट को तो मैं लीज रेंट मान लूंगा। ठीक है, डन। तो this was lease non lease component.
फिर आता है आपका सबसे बड़ा favourite topic, lease modification. Lease modification मतलब change in terms and conditions. जबकि रीमेजरमेंट में हमने डिस्कस किया था कि ओरिजिनल टर्म्स एंड कंडीशन में कोई बदलाव नहीं हुए, पर अब हम डिस्कस कर रहे हैं कि अगर मान लो ओरिजिनल टर्म्स एंड कंडीशन ही बदल गई तो, मतलब पहले डिसाइड हुआ था कि मैं आपको fifty thousand, fifty thousand every month दूंगा, अब अचानक से चेंजेस हो गया, अब, अब डिसाइड हो रहा है कि नहीं 50 नहीं दूंगा, अब मैं आपको 60 60 दूंगा, लेसर मुझसे ज्यादा मांग रहा है, जो कि ओरिजिनली कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट नहीं था। या टर्म ओरिजिनली डिसाइड हुई थी 10 इयर्स, पर अब लेसर बोल रहा है कि नहीं आपको 15 साल तक करना पड़ेगा, जो कि ओरिजिनली कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट नहीं था, तो उसको बोलते हैं लीज मॉडिफिकेशन, जो कि ओरिजिनली कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट नहीं होता है। और इस वजह से क्योंकि टर्म्स एंड कंडीशन बदली है तो यहां पर डिस्काउंटिंग रेट रिवाइज लेना ही पड़ेगा, यहां पर रिवाइज डिस्काउंटिंग रेट लेना ही पड़ेगा। उससे पहले हमने ये डिस्कस किया था कि जो मॉडिफिकेशन हो रहा है वो किस टाइप का है। क्या मॉडिफिकेशन में ऐसा है कि, अ, लेसी को हम एक्स्ट्रा, मतलब लेसर, लेसर से हम एडिशनल राइट्स ले रहे हैं, एडिशनल आरओयू ले रहे हैं at stand alone price, additional, जैसे मान लीजिए मेरे पास 1000 स्क्वायर फीट का जगह मैंने लीज पर ले रखा है, मैं उसी लेसर को बोल रहा हूं कि मुझे 500 स्क्वायर फीट का जगह और चाहिए, वो मुझे दे रहा है, और मैं उसको बोल रहा हूं रेंट तुझे थोड़ा सा डिस्काउंट करना पड़ेगा, वो बोल रहा है मैं डिस्काउंट डिस्काउंट नहीं करूंगा, जो मार्केट रेंट चल रहा है मैं उसी पे दूंगा। तो मुझे एडिशनल राइट्स मिल रहे हैं एट मार्केट रेट रेंट, तो ये एक मॉडिफिकेशन नहीं हुआ, ये एक सेपरेट लीज कंपोनेंट, ये एक सेपरेट लीज है जो कि ओरिजिनल लीज को खराब नहीं करेगी। तो अगर एडिशनल राइट्स ग्रांट हो रहे हैं, स्टैंड अलोन सेलिंग प्राइस पर ग्रांट हो रहे हैं, तो वो एक सेपरेट न्यू लीज है। एक्स एडिशनल आरओयू और लीज लायबिलिटी में कोई चेंजेस नहीं होगा। पर अगर ऐसा नहीं हो रहा है और दुनिया भर के बाकी जितने भी चेंजेस हैं, मतलब वो मॉडिफिकेशन है। मॉडिफिकेशन है मतलब आपकी एग्जिस्टिंग लीज लायबिलिटी और आरओयू में बदलाव होने वाले हैं। इसमें हमने पढ़े थे 5 cases. Case number 1, increase in lease term, lease term को बढ़ाओ, लीज टर्म को बढ़ाओ। ये बिल्कुल वही स्टेप है जो रीमेजरमेंट में मैंने करवाई थी। सबसे पहले लीज लायबिलिटी की आज की बुक वैल्यू जिस दिन मॉडिफिकेशन कर रहे हो। सेकंड, आज की revised lease liability as per the revise discounting rate, दोनों को कंपेयर करो, जो भी चेंजेस होंगे वो आरओयू में बुक कर लो, खत्म। ये था increase in lease term. Second case था change in lease payment. Change in lease payment मतलब कंसिडरेशन में बदलाव हो रहा है, चाहे कंसिडरेशन बढ़ रहा है चाहे कंसिडरेशन गिर रहा है, सेम टू सेम आपका केस 1 की तरह। आज की बुक वैल्यू निकालो लीज लायबिलिटी की, आज की रिवाइज लीज लायबिलिटी निकालो based on revise discounting rate, दोनों को कंपेयर करो, जो भी इंक्रीज डिक्रीज होगा वो आरओयू में एडजस्ट कर लो। दो केसेस बहुत इजी। तीसरा और चौथा केस स्पेशल है। तीसरा केस जहां पर आप लीज टर्म को गिरा रहे हो, लीज टर्म को कम कर रहे हो। जब आप लीज टर्म को कम करोगे तो आपको क्या करना है, स्टेप नंबर 1, सबसे पहले अगेन आरओयू का जो कैरिंग अमाउंट है उसको प्रोपोर्शनेटली आप रिड्यूस करोगे, उसको आप प्रोपोर्शनेटली कम कर दोगे। मतलब पहले जो लीज टर्म था वो था 10 साल, 10 साल में से हो गए, मैं लिख लेता हूं, 10 साल था, 10 साल में से 3 साल हो गए, कितने बचे, 7 साल।
अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम बोल रहे हैं नहीं नहीं हमें सात साल के लिए नहीं, हमें बस पांच साल के लिए चाहिए। तो जो आरओयू आपका है वो सात साल के हिसाब से दिख रहा होगा कैरिंग अमाउंट, उसको पांच साल पे लेके आ जाओ, तो दो साल का आरओयू को डिक्रीज कर दो, दो साल के आरओयू को डिक्रीज कर दो प्रोपोर्शनेटली। तो आरओयू का मान लो जो भी अमाउंट है आपका दस लाख का वैल्यू दिख रहा है, डिवाइड बाय सेवन इंटू फाइव, आप आरओयू को इस वैल्यू पे लेके आओगे, या फिर divide by seven into into two, इतने वैल्यू से आप आरओयू को गिरा दोगे, डिक्रीज करोगे। यह है आपका पहला स्टेप, पहला स्टेप। स्टेप नंबर टू, जैसे आपने आरओयू को डिक्रीज किया वैसे ही आप लीज लायबिलिटी को भी डिक्रीज करोगे, पर कैसे? आप रिवाइज लीज लायबिलिटी पहले निकालोगे based on original discounting rate, उसको कंपेयर करोगे कैरिंग अमाउंट के साथ। Decrease the carrying amount of lease liability as per the revise lease term with the original discount rate. आप लीज लायबिलिटी को डिक्रीज करोगे as per the original discounting rate. मान लो आपकी कैरिंग अमाउंट है नाइन लाख, रिवाइज आ रही है एट लाख, तो डिक्रीज करोगे। अब आपने आरओयू डिक्रीज किया, आपने लीज लायबिलिटी डिक्रीज किया, तो आपकी एंट्री पास हो रही है lease liability account debit to ROU, और इसमें जो भी डिफरेंस आएगा वो गेन लॉस हो जाएगा पी एंड एल में। अब लास्ट स्टेप, अभी तक आपने रिवाइज डिस्काउंटिंग रेट नहीं लिया है, तो अब आप लीज लायबिलिटी को वापस से रिवाइज करो न्यू डिस्काउंटिंग रेट पर, और जो भी चेंजेस आ रहे हैं वो आरओयू बुक करो। ये है आपका डिक्रीज इन लीज टर्म का केस। और सेम तरीका फॉलो होगा decrease in scope of ROU. मुझे पहले one twenty five hundred square feet का स्पेस था मेरे पास लीज पर, अब मैं उसको घटाकर सिर्फ फिफ्टीन हंड्रेड स्क्वायर फीट लेना चाह रहा हूं, वन थाउजेंड आप वापस ले जाओ। अगेन सेम स्टेप नंबर वन, मैं आरओयू को प्रोपोर्शनेटली रिड्यूस करूंगा। मेरे पास आरओयू टेन लाख रुपीस का है आज book value, based on twenty five hundred square feet, मुझे वन थाउजेंड गिराना है, वन थाउजेंड स्क्वायर फीट मुझे नहीं चाहिए, तो मैं प्रोपोर्शनेटली गिरा दूंगा। कैरिंग अमाउंट को भी सेम टाइप से गिराऊंगा। मेरे पास आज कैरिंग अमाउंट लीज लायबिलिटी है बारह लाख रुपए की, based on twenty five hundred square feet, मुझे वन थाउजेंड स्क्वायर फीट नहीं चाहिए, उसके हिसाब से मैं लीज लायबिलिटी को गिरा दूंगा। मैंने आरओयू को गिराया, मैंने लीज लायबिलिटी को गिराया, एंट्री पास कर दी मैंने, गेन लॉस मैंने बुक किया पी एंड एल में। अब लीज लायबिलिटी को मैं वापस से रिकैलकुलेट करूंगा रिवाइज डिस्काउंटिंग रेट पर, जो भी डिफरेंस आएगा मैं आरओयू में ले जाऊंगा। तो केस थ्री केस फोर लगभग लगभग एक जैसे हैं। केस नंबर फाइव, अगर मेरा स्कोप बढ़ रहा है, आरओयू बढ़ की बढ़ा रहा हूं, मतलब पहले पास पहले मेरे पास twenty five hundred square feet था, अब मैं थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ले रहा हूं, पर स्टैंड अलोन सेलिंग प्राइस पे नहीं ले रहा हूं, नहीं तो वो एक सेपरेट लीज हो जाती ना। तो ऐसे केस में सीधी बात है, मैं एग्जिस्टिंग आरओयू और लीज लायबिलिटी को भी रिवाइज कर दूंगा, और नया आरओयू जो पांच सौ स्क्वायर फीट का जो एक्स्ट्रा जगह मैं ले रहा हूं उसका भी मैं आरओयू और लीज लायबिलिटी निकाल लूंगा, दोनों के ऊपर मैं नया नया डिस्काउंटिंग रेट ले लूंगा, ठीक है, और मर्ज कर दूंगा। एग्जिस्टिंग मेरे पास ट्वेंटी फाइव हंड्रेड स्क्वायर फीट वाला जो आरओयू लीज लायबिलिटी है उसको मैं रिवाइज करूंगा based on revise discounting rate. जो फाइव हंड्रेड में एक्स्ट्रा स्पेस ले रहा हूं उसका भी मैं निकाल लूंगा और दोनों को ऐड कर दूंगा। So these were the modification. देखने में बहुत ऐसा लगता है अरे मॉडिफिकेशन मॉडिफिकेशन क्वेश्चन, पर कंपाइल करने में ज्यादा कोई टेंशन वाला काम नहीं है। अगर दो चार पांच क्वेश्चन ढंग से कर लिए, मेरे एग्जाम्पल भी बताए हुए कर लिए, पानी कम चाय है, पानी कम चाय, फालतू चीज है मॉडिफिकेशन, कुछ खास नहीं है, don't worry.
फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में आरओयू और लीज लायबिलिटी का प्रेजेंटेशन कैसे होता है? बैलेंस शीट पीएनएल में तुम सब जानते हो कहां कहां होता है। मुद्दा है कैश फ्लो के अंदर। तो कैश फ्लो के अंदर सिंपल सी बात है, तुम जो भी पेमेंट कर रहे हो, चाहे वो प्रिंसिपल पेमेंट है लीज रेंट का, चाहे वो इंटरेस्ट है, वो सब फाइनेंसिंग एक्टिविटी में जाएगा। जनरल रूल। हाँ, फाइनेंसिंग में नहीं जाएगा अगर तुमने शॉर्ट टर्म लीज का एग्जम्पशन लिया है या फिर तुमने लो वैल्यू लीज का एग्जम्पशन लिया है, तो वो तुम्हारा ऑपरेटिंग एक्टिविटी में जाएगा। तो बस ये याद रखना है, अगर तुम लीज की अकाउंटिंग आरओयू वाली कर रहे हो तो जो भी तुम पेमेंट कर रहे हो एज अ लेसी, वो सब तुम फाइनेंसिंग एक्टिविटी में ले जाओगे। पर अगर तुमने एग्जम्पशन ले रखी है तो तुम आरओयू और लीज लायबिलिटी बुक ही नहीं कर रहे हो, तो तुम जो भी पेमेंट कर रहे हो वो ऑपरेटिंग एक्टिविटी में दिखाओगे। और वो वाला lease rent which is not depending upon index और रेट, वो तो हमेशा ऑपरेटिंग में जाएगा। बस ये कैश फ्लो वाला इंपॉर्टेंट है। यहां तक हमारा लेसी वाला पार्ट होता है खत्म। अब क्या क्या बचा? एक फाइनेंस लीज, एक लेसर, लेसर के अंदर ऑपरेटिंग लीज, फाइनेंस लीज, एक है आपका सब लीज, एक है आपका सेल एंड लीज बैक और एक है आपका ट्रांजिशन। ये चार चीजें मुझे बताइए, यहां तक आपको सबको क्लियर है? यस। फिर हमने लेसर की अकाउंटिंग करना शुरू की। लेसर की अकाउंटिंग में क्या करते हैं सर? लेसर की अकाउंटिंग में पहले ये डिसाइड करना होता है कि भाई आपके लिए फाइनेंस लीज है कि आपके लिए ऑपरेटिंग लीज है। तो सर ये कैसे डिसाइड होगा कि फाइनेंस लीज है कि operating lease? Operating lease is a lease which is not a finance lease. Finance lease जहां पर लेसर ये दे बोल रहा है कि मैंने तो मैक्सिमम रिस्क एंड रिवॉर्ड दे दिए भाई, लॉजिकली ये असेट बस ओनर में हूं बस, पर सारे रिस्क एंड रिवॉर्ड लेसी ले गया है, सारे राइट्स लेसी के पास चले गए, ठीक है, तो वो एक तरीके से फाइनेंस लीज है। फिर भी फाइनेंस लीज को प्रूव करने के लिए पांच कैरेक्टरिस्टिक्स बताए गए हैं, पांच इंडिकेटर्स बताए गए हैं। पांच में से अगर कोई भी एक या इक्का दुक्का सेटिस्फाई हो जाए तो माना जाएगा कि वो फाइनेंस लीज है। जल्दी जल्दी बात करेंगे अपन इस पे। ओनरशिप, अगर एग्रीमेंट में लिखा है कि लीज टर्म खत्म होने के बाद ओनरशिप भी लेसी को ट्रांसफर हो जाएगी तो वो फाइनेंस लीज है। दूसरा, अगर लेसी को ऑप्शन दिया गया है असेट को परचेज करने का at a very reduced price compare to the fair value of the asset, और it is certain कि लेसी वो ऑप्शन लेके रहेगा, लेसी के लिए वो बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, वो मना नहीं करेगा, तो भी माना जाएगा कि ये फाइनेंस लीज है क्योंकि वो तो खरीदने वाला है। तीसरा, जब लीज टर्म और इकोनॉमिक लाइफ में कोई ज्यादा अंतर ना हो, लीज टर्म एक तरीके से इकोनॉमिक लाइफ को 75% या उससे ज्यादा कवर कर पा रहा है। चौथा, जब जितने भी लीज पेमेंट मैं कर रहा हूं, मतलब एज अ लेसर जो मुझे मिल रहे हैं लीज पेमेंट, वो मेरी असेट की फेयर वैल्यू, मेरी असेट की कॉस्ट को पूरा पूरा रिकवर कर रहे हैं। वाह भाई वाह, मैंने असेट जितने की खरीदी थी वो मुझे पूरा पैसा लेसी से मिल रहा है प्रेजेंट वैल्यू के फॉर्म में। क्या दिक्कत है, क्या बुराई है? अगर मेरे को पूरा पैसा मिल रहा है तो लेसी छोड़ेगा क्या? लेसी का कान में बीड़ी लगा के बैठा है क्या? अगर लेसी एक तरीके से मुझे मेरी असेट की पूरी कॉस्ट पे कर रहा है तो लेसी भी तो असेट को पूरा वसूल करेगा, तो ये फाइनेंस लीज है। और पांचवा, अगर लीज के अंदर जो असेट दी गई है, जो असेट बताई गई है, वो असेट स्पेशलाइज्ड नेचर की है, कस्टमाइज असेट है, लेसी के अकॉर्डिंग बनाई गई है, तो ये डेफिनेटली फाइनेंस लीज है क्योंकि कोई और इसको यूज कर नहीं पाएगा, सारे के सारे चार्जेस मुझे लेसी से रिकवर करने पड़ेंगे।
पांच में से कोई भी कंडीशन फुलफिल होगी तो माना जाएगा फाइनेंस लीज है। फाइनेंस लीज में हम लेसर को डीम्ड सेलर का दर्जा देते हैं, बिकॉज एक तरीके से वो असेट को सेल कर रहा है, डीम्ड सेलर बोलते हैं, ठीक है। पर ऑपरेटिंग लीज में हम ऐसा नहीं करते हैं। फाइनेंस लीज समझने के लिए हमने कुछ टर्मिनोलॉजी पर हम बात की थी। टर्मिनोलॉजी में हमने ये देखा था कि पहला टर्मिनोलॉजी है gross investment in lease, GIL। अरे बहुत ईजी है यार, जीआईएल पता है क्या है? ऊपर तुम लेसी के अंदर लीज पेमेंट पढ़ के आए थे ना, तो वो एज इट इज पूरा पूरा लीज पेमेंट ले लो, उसके अंदर जीआरवी आ चुका है, ठीक है। बस उसके अंदर क्या करो, यूजीआरवी को ऐड कर दो और डीपी को ऐड कर दो, बन गया तुम्हारा जीआईएल। बस ये बन गया तुम्हारा जीआईएल। क्या बोला मैंने? डीपी को ऐड कर दो और यूजीआरवी को ऐड कर दो, बन गया तुम्हारा जीआईएल। लीज पेमेंट जो तुम ऊपर पढ़ के आए हो उसमें यूजीआरवी को तो ऐड करना ही करना है। चलो डीपी तो एक बार रिसीव हो गया है, अगर तुम उसको रिसीवेबल के फॉर्म में दिखाना चाहते हो तो मिनिमम से मिनिमम यूजीआरवी ऐड कर दो। यूजीआरवी मतलब अनगारंटीड रेसिडुअल वैल्यू, ठीक है। अब जब तुम्हारा जीआईएल निकल ही गया है ग्रॉस, तो उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाल लो, तो वो बन जाएगा NIL, net investment in lease, ठीक है, वो बन जाएगा नेट इन्वेस्टमेंट इन लीज, ठीक है sir, net investment in lease बन जाएगा। अब नेट इन्वेस्टमेंट इन लीज भी हो गया, यूजीआरवी कैसे निकला सर? टोटल एस्टिमेटेड वैल्यू में से जीआरवी जो भी गारंटी किया है लेसी ने वो हटा दो, बाकी बचेगी यूजीआरवी, ठीक है। सर डिस्काउंटिंग रेट कौन सा लेंगे? डिस्काउंटिंग रेट तो हमेशा interest rate implicit in lease ही लेंगे। Interest rate implicit in lease क्या होता है? एक ऐसा रेट जिस रेट पर, ये मैंने ऊपर छोड़ दिया था, अब मैं आके बता रहा हूं आपको, कहां गया कहां गया, यहां, एक ऐसा रेट जिस रेट पर present value of GIL, present value of GIL बोल रहा हूं जानबूझ के, इज इक्वल टू आज के असेट की fair value, is equal to asset की fair value plus initial direct cost, is equal to asset की fair value plus initial direct cost. अरे मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं? So interest rate implicit in lease मतलब present value of GIL is equal to fair value at inception. आज की जो असेट की कॉस्ट है, फेयर वैल्यू है, वो उसके बराबर हो। मतलब एक तरीके से यार इसको दूसरी भाषा में बोले तो NIL is equal to fair value plus IDC. एक ऐसा रेट जिस रेट पर NIL is equal to fair value plus IDC हो जाए, वो रेट को बोलेंगे interest rate implicit in lease, ठीक है। आई मेरी बात समझ में? बच्चों मैं बिलीव कर रहा हूं कि जिस तरीके से मैं जिस स्पीड में revision ले रहा हूं वो एक मैराथन टाइप की revision नहीं है, वो बिल्कुल आराम आराम से हम revision ले रहे हैं, ऐसा कुछ भी तकलीफ नहीं है। इसको जिस तरीके से ले रहा हूं उस तरीके से ही सुनो। यहां पर मैं बिलीव कर रहा हूं कि जो बच्चे जीडीपीडी मेरे वाले होंगे वो स्पीड में नहीं सुन रहे होंगे, ठीक है ना, यहां स्पीड में सुनने की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ऑलराइट, तो ये हमारा हो गया, हमें डिस्काउंटिंग रेट कौन सा लेना है। अब बात करते हैं कि फाइनेंस लीज की अकाउंटिंग क्या होगी। मैंने अभी क्या बोला, लेसर को क्या मानू, डीम्ड सेलर, मतलब माना जाएगा कि लेसर ने तो अपनी एसेट बेच डाली। लेसर भी दो टाइप के होते हैं, एक नॉन डीलर, एक डीलर। डीलर बाद में, पहले नॉन डीलर। नॉन डीलर वो जिसके बुक्स ऑफ अकाउंट्स में पीपी दिख रहा है, तो वो पीपी को डी रिकॉग्नाइज करेगा to PP books of accounts पे, बुक वैल्यू पे, और वो लीज रिसीवेबल अकाउंट बुक करेगा। जैसे लेसी ने लीज लायबिलिटी पेबल, वैसे ही लीज रिसीवेबल बुक करेगा एनआईएल पे, मतलब फेयर वैल्यू पे, क्योंकि मैंने अभी अभी आपको बताया कि NIL is equal to fair value होता है, तो फेयर वैल्यू पे लीज रिसीवेबल बुक होगा, है ना। हमें डाउन पेमेंट अलग से मिल गया, इस एंट्री में जो भी डिफरेंस आएगा वो पी एंड एल में जाएगा। ये हो गया आपका नॉन डीलर लेसर का एंट्री। इसके अंदर लीज रिसीवेबल के ऊपर वो फाइनेंस इनकम बुक करेगा। फाइनेंस इनकम उसी तरीके से निकालेंगे जैसे जो टेबल मैंने लीज लायबिलिटी का बताया था, वही ईयर एंड में पेमेंट हो सकता है, ईयर के बिगिनिंग में हो सकता है। तो इंटरेस्ट किस पे निकलेगा, कैसे निकलेगा, मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूं। फिर जब पेमेंट आएगा मुझे तो bank account debit to lease receivable, asset तो जा चुकी है तो डेप्रिसिएशन तो लगाऊंगा नहीं, डेप्रिसिएशन लगाऊंगा नहीं, खत्म। हर साल के एंड में मुझे अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम दिखाना है। अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम क्या होता है? अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम मतलब अगर लीज टर्म पांच साल का है तो इन पूरे पांचों सालों में, जिनमें से एक साल मान लो हो चुका है, बाकी बचे हुए चार सालों में मैं कितना इनकम, फाइनेंस इनकम और कमाने वाला हूं, जिसका फॉर्मूला होगा जीआईएल माइनस एनआईएल, मतलब बाकी बचे हुए चार साल का रिमेनिंग पेमेंट मुझे कितना मिलने वाला है और उसका प्रेजेंट वैल्यू कितना है। That is the unearned finance income. मुझे डिस्क्लोजर करना है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, नोट्स अकाउंट्स में दिखाना है। बैलेंस शीट डेट पर हम क्या करेंगे? बैलेंस शीट डेट पर वही लीज रिसीवेबल का वही टेबल बनाएंगे, ठीक है, उसी तरीके से इनकम बुक करेंगे, वो सब चीजें वही होंगी। हाँ, जो यूजीआरवी आपने लिया था क्या उसमें चेंजेस हो सकते हैं? हाँ, तो मैंने यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल आपको करवाया था, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल करवाया था मैंने, यहां पर कहीं लिख के रखा होगा, I believe, I don't know, मुझे कहीं मिल नहीं रहा वो एग्जांपल, नंबरिंग मैंने नहीं, हाँ ये एग्जांपल नंबर टेन मैंने आपको बताया था कि यूजीआरवी में चेंजेस हो सकते हैं। अगर यूजीआरवी गिर रहा है तो आपको रिवाइज यूजीआरवी लेना पड़ेगा, और अगर आपका यूजीआरवी रिवाइज हो गया तो आपका जीआईएल बदल गया, जीआईएल बदल गया तो एनआईएल बदल गया, तो आपका लीज रिसीवेबल बदल गया, लीज रिसीवेबल बदल गया तो आपका अल्टीमेट इंपैक्ट किस पे आएगा? फाइनेंस इनकम पे, पी एंड एल में जाएगा, आपकी फाइनेंस इनकम गिर जाएगी। पर अगर आपका यूजीआरवी बढ़ गया उल्टा वापस, तो आप ओरिजिनल एस्टिमेशन से ऊपर नहीं ले सकते। अगर आपका यूजीआरवी बढ़ रहा है, मान लो पहले आपका यूजीआरवी था फिफ्टी ओरिजिनल, फिर उसको गिराया आपने, दो सालों बाद आपने बोला नहीं मुझे चालीस हजार ही मिलेंगे, फोर्टी के हिसाब से आपने सब रिवाइज रिवाइज कर लिया, फिर वापस से दो साल पांच साल दो साल तीन साल हो गए, वापस से आप बोल रहे हो नहीं नहीं मुझे सिक्सटी मिलेंगे, आप सिक्सटी कंसिडर नहीं करोगे, आपका ओरिजिनल एस्टिमेट फिफ्टी था ना, आप वापस फिफ्टी तक कंसिडर कर सकते हो। फिर उसमें बदलाव आएंगे, फिर आपका फाइनेंस इनकम में बदलाव आएंगे। ऐसा मतलब यूजीआरवी चेंज होने के कारण आपका जीआईएल चेंज होगा, जीआईएल के चेंज होने के कारण आपका एनआईएल प्रेजेंट वैल्यू चेंज होगा, मतलब आपका लीज रिसीवेबल आपका बदल सकता है। There is a change in lease receivable, और अगर लीज रिसीवेबल में चेंजेस हुए तो अल्टीमेटली उसका इंपैक्ट आपकी फाइनेंस इनकम पर पड़ेगा। तो आपको फाइनेंस इनकम को बैलेंसिंग फिगर के हिसाब से निकालना है, जो मैंने आपको एग्जाम्पल नंबर टेन में निकालना सिखाया था।
इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट का क्या ट्रीटमेंट होगा? इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट अगर नॉन डीलर लेसर है तो वो उसको वही एनआईएल की कैलकुलेशन में ले जाएगा। IDC to be deducted while calculating NIL, IDC to be calculated while calculating NIL मैंने यहां पर बता भी दिया है इसको, यहां पर देखो माइनस इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट, ठीक है, इस तरीके से होगा। अब अगर तुम मैन्युफैक्चरर डीलर, मैन्युफैक्चरर या डीलर लेसर हो तो इसका मतलब तुम्हारा रोज का काम है लीज पर देने का। तुम कोई प्रॉपर्टी जो लीज पर दे रहे हो, असेट जो लीज पर दे रहे हो, वो तुम्हारी इन्वेंट्री है, वो तुम्हारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में पहले इन्वेंट्री की तरह दिख रही होगी। तो आज जब तुम सेल कर रहे हो, क्योंकि तुम तो डीम्ड सेलर हो, तो तुम टू इन्वेंट्री करोगे कैरिंग अमाउंट पे, तुम पीपी नहीं करोगे, तो तुम टू इन्वेंट्री करोगे। और तुम्हारा तो रोज का काम है, तो तुम सेल भी बुक करोगे। सेल किस पे बुक करोगे? लोअर ऑफ आज की असेट की फेयर वैल्यू और present value of MLP. MLP क्या होती है? एमएलपी क्या होती है? एमएलपी मतलब annual lease payment plus GRV, इसमें यूजीआरवी नहीं आता, ठीक है। तो तुम आज सेल भी बुक करोगे क्योंकि तुम मैन्युफैक्चरर डीलर लेसर हो। लीज रिसीवेबल तुम as it is same amount पे बुक करोगे जैसे तुमने यहां बुक किया था नेट इन्वेस्टमेंट लीज पर, और जो भी डिफरेंस आएगा वो तुम्हारा हो जाएगा सीओजीएस। सीओजीएस इसलिए क्योंकि तुम अपनी इन्वेंट्री को बेच रहे हो तो तुम्हें खर्चा बुक करना पड़ेगा, पहले वो तुम्हारी असेट थी, अब तुम सीओजीएस बुक करोगे बैलेंसिंग फिगर पे। तो ये तुम्हारा डीलर लेसर की एंट्री है। बाकी सारी की सारी चीजें सेम टू सेम, इनकम उसी तरीके से निकलेगी, पेमेंट उसी तरीके से होगा, डिस्क्लोजर अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम का भी होगा, और बैलेंस शीट टाइम पे जो ये चेंजेस किए हैं तुमने वो यहां पर भी वही के वही होंगे। ये हो गया तुम्हारा डीलर लेसर की अकाउंटिंग। डीलर लेसर अगर कोई इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट का खर्चा करता है तो वो उसको एनआईएल में नहीं लेके जाएगा, वो डायरेक्टली उसको पीएनएल में लेके जाएगा, कंसीडर नहीं करेगा आईआरआर में। ये था तुम्हारा फाइनेंस लीज का अकाउंटिंग। ऑपरेटिंग लीज तो और आसान। ऑपरेटिंग लीज क्या है? जहां हम असेट के रिस्क एंड रिवॉर्ड पूरी तरीके से ट्रांसफर नहीं कर रहे हैं तो हम असेट को डी रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे, असेट हम हमारी बुक्स में ही रखेंगे एज अ लेसर, हम उसको डेप्रिशिएट करेंगे। जो भी हमें लीज इनकम आ रही है हम उसको एसएलएम बेसिस पे रिकॉर्ड करेंगे। किस बेसिस पे रिकॉर्ड करेंगे? एसएलएम बेसिस पे रिकॉर्ड करेंगे। आ रही क्या मेरी बात समझ में? हम उसको एसएलएम बेसिस पे रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। तो असेट को हम एसएलएम बेसिस पे रिकॉर्ड करेंगे। जैसे मैंने एग्जांपल दिया हुआ है, फोर इयर्स का लीज टर्म है, हर साल टेन टेन परसेंट का इंक्रीज होगा। ना, ना आमतौर पर आपने ये कॉन्ट्रैक्ट देखे होंगे, हर साल इंक्रीज होगा। मुझे पता है चार साल का है तो डिवाइड बाय फोर करके मेरा हर साल का इनकम इतना रहेगा, बाकी मैं डेफर्ड रेंट वगैरह के नाम से बुक करूंगा। डेफर्ड रेंट ये चौथे साल के एंड में खत्म हो जाएगा, ठीक है। डेप्रिसिएशन कंटिन्यूअसली लगाऊंगा। कोई अगर इनिशियल डायरेक्ट कॉस्ट मैं बियर कर रहा हूं, अगर वो मटेरियल है तो मैं उसको अपनी असेट की कैरिंग अमाउंट में एड ऑन कर दूंगा। इमटेरियल है तो पीएनएल में। वेरिएबल लीज पेमेंट अगर मुझे मिल रहा है ऑपरेटिंग के अंदर तो डायरेक्टली वो पीएनएल में जाएगा, ठीक है। लैंड एंड बिल्डिंग अगर मैंने लीज पर दिया है, लैंड एंड बिल्डिंग मैंने लीज पर दिया है तो लैंड पार्ट को मुझे ऑपरेटिंग मानना है because indefinite life होती है। बिल्डिंग पार्ट को डिपेंड करता है कि बिल्डिंग की लाइफ कितनी और मेरा लीज टर्म कितना है, तो वो ऑपरेटिंग और फाइनेंस दोनों हो सकता है। मान लीजिए लैंड पार्ट अलग हुआ, बिल्डिंग पार्ट अलग हुआ, पर रेंट तो सिंगल है। मैंने लैंड एंड बिल्डिंग लीज पर दे दिया दस लाख रुपए के लीज रेंट पर हर साल का। अब दस लाख को अलग अलग कैसे करूं? लैंड में अलग जाएगा, बिल्डिंग में अलग जाएगा। तो लैंड की आज की फेयर वैल्यू, बिल्डिंग की आज की फेयर वैल्यू, दस लाख को मुझे दोनों की फेयर वैल्यू के अंदर अलोकेट करना है।
अगर लैंड के अंदर मैं अलोकेट नहीं कर पा रहा हूं किसी कारण से रिलायबली, तो मैं फिर लैंड को अलग ना करके मैं उसको बिल्डिंग का ही पार्ट मानते हुए सिंगल लीज मानूंगा, ठीक है। तो दोनों की फेयर वैल्यू मैंने एग्जांपल दिया हुआ है, टोटल लीज रेंट आपका 3 लाख रुपए का है, लैंड की फेयर वैल्यू बिल्डिंग की फेयर वैल्यू दी हुई है, 3 लाख रुपए को आपको लैंड और बिल्डिंग में अलोकेट करना है। लैंड वाले पार्ट को ऑपरेटिंग लीज एसएलएम, बिल्डिंग वाले पार्ट को हो सकता है फाइनेंस, फाइनेंस तो आपको पता है NIL, GIL, lease receivable account debit to asset, ये सब। फिर हमने लेसर के अंदर लीज मॉडिफिकेशन पढ़ा, जैसा लेसी में लीज मॉडिफिकेशन था यहां पर भी है, पर यहां वाला लीज मॉडिफिकेशन में ज्यादा बड़ी कैलकुलेशंस नहीं है। लीज मॉडिफिकेशन वही है कि टर्म्स एंड कंडीशंस बदल गई, तो ठीक है, अगर लीज मॉडिफिकेशन वही है तो पहले देखना पड़ेगा कि वो फाइनेंस लीज मॉडिफिकेशन है कि वो ऑपरेटिंग लीज मॉडिफिकेशन है। फाइनेंस लीज मॉडिफिकेशन है मतलब फाइनेंस लीज मॉडिफिकेशन जो हमारा फाइनेंस लीज का चल रहा है ना, हमारा फाइनेंस लीज का एग्रीमेंट है मेरा, मैं, मैं लेसर हूं, मैंने शुरू से उसको फाइनेंस लीज माना हुआ है, अब उसमें चेंज हो गया। क्या चेंज हुआ? अरे लेसी मुझसे एक्स्ट्रा जगह, एक्स्ट्रा स्पेस मांग रहा है विद स्टैंड अलोन प्राइस पे। 1000 स्क्वायर फीट मैंने उसको ऑलरेडी दे दिया है, वो मुझसे 300 स्क्वायर फीट और मांग रहा है, तो मैंने उसको 300 और दे दिया, स्टैंड अलोन प्राइस पे दे दिया। अरे बात ही खत्म, ये कोई मॉडिफिकेशन है ही नहीं, ये तो मैंने लेसी के अंदर ही बढ़ाया था आपको, ये तो एक सेपरेट लीज है, तो ये एक सेपरेट न्यू लीज मानी जाएगी। हाँ, अगर उसको छोड़कर कुछ और चीजें हैं तो क्या क्या हो सकता है? मैंने ना फाइनेंस लीज मान लिया था पर गलती हो गई, मुझे ना ऑपरेटिंग लीज करना चाहिए था, लेसी बोल रहा है कि वो कंटिन्यू नहीं कर पाएगा, मेरी फाइनेंस लीज ऑपरेटिंग में कन्वर्ट हो रही है। फाइनेंस की थी तो क्या किया था? फाइनेंस की थी तो मैंने असेट को डी रिकॉग्नाइज कर दिया था, अब मैं असेट को वापस लेके आऊंगा और लीज रिसीवेबल को रिकॉग्नाइज करता हूं, इसको रिवर्स कर दूंगा सेम अमाउंट पे। ये देखो, no retrospective change, transfer carrying amount of lease receivable to asset account, asset account debit to lease receivable, same carrying, खत्म, कोई बड़ी चीज नहीं है। इसको छोड़कर फाइनेंस लीज ऑपरेटिंग में जा रही है ऐसा नहीं, ये वही है, मतलब फाइनेंस लीज फाइनेंस में ही हो रही है, पहले भी फाइनेंस है अभी भी फाइनेंस है, पर कुछ और चेंजेस हो रहे हैं, टर्म बदल गया, अमाउंट बदल गया, वो सब चीजें हो रही हैं। तो ठीक है, आप ये स्टेप फॉलो करो। Step number 1, current carrying amount of lease receivable. अरे वही सेम टू सेम वही रीमेजरमेंट जो मैंने लीज लायबिलिटी के अंदर करवाया था। आज का लीज रिसीवेबल का अमाउंट कितना है, लीज रिसीवेबल नए डिस्काउंटिंग रेट के हिसाब से कितना होगा, दोनों को कंपेयर करो, डिफरेंस डाल दो पीएनएल में, सिंपल। अगर ऑपरेटिंग लीज में मॉडिफिकेशन हो रहा है तो आज के दिन से जिस दिन मॉडिफिकेशन हो उस दिन से नया लीज मान लो, बस दैट्स इट। ये हो गया तुम्हारा मॉडिफिकेशन। अब क्या बचा? अब बचा सब लीज और सेल एंड लीज बैक, दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट बचे हैं। सब लीज क्या होता है? इसमें तीन पार्टीज आ जाती हैं। एक होता है हेड लेसर, जिसने ओरिजिनली अपना असेट लेसी को दिया है, फिर लेसी आगे एक और व्यक्ति को लीज पर दे रहा है, तो जो लेसी होता है ओरिजिनल लेसी वो बन जाता है इंटरमीडिएट लेसर और एक फाइनल लेसी बन जाता है, ठीक है ना। एग्जांपल मैंने आपको यहां पर दिया था, विशाल सर ने जय सर को दिया, जय सर ने रवि सर को दिया, तो जय सर बन गए आपके इंटरमीडिएट लेसर। यहां सबलीज के अंदर मिस्टर जय जो बीच वाला पार्टी है, विशाल सर ने जय सर को, जय सर ने रवि सर को दिया, तो जो जय सर है, जय सर की बुक्स में अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या होगा वो हमें देखना है, ठीक है। जय सर की बुक्स में अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या होगा वो हमें देखना है।
क्या होगा सर? अरे बहुत ईजी है, सिंपल है। सबसे पहले जय सर ने विशाल सर से असेट लिया था तो जय सर ने आरओयू बुक कर लिया होगा, हाँ। लीज लायबिलिटी बुक कर लिया होगा, हाँ। अब जय सर रवि सर को दे रहे हैं तो फाइनेंस लीज पर दे रहे हैं कि ऑपरेटिंग पे दे रहे हैं? जय सर ना रवि सर को फाइनेंस पे दे रहे हैं, ओहो फाइनेंस पे दे रहे हैं, तो मैंने विशाल सर से लेके आरओयू बुक किया, अब मुझे आरओयू को डी रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा, एंट्री करना पड़ेगा lease receivable account debit to ROU. तो आरओयू आरओयू तो चला गया। अब जय सर की बुक्स में दिखेगा lease liability towards Vishal sir and lease receivable from Ravi sir, और दोनों के अंदर सेपरेट सेपरेट अकाउंटिंग होगी, दोनों अलग अलग दिखेंगे, दोनों को नेट ऑफ नहीं करना, दोनों के अंदर जो इनकम बुक होगी और एक्सपेंस बुक होगा वो भी सेपरेट सेपरेट दिखेगा। पर जय सर ने असेट लिया विशाल सर से, एंट्री किया ROU asset account debit to lease liability, और रवि सर को दिया पर ऑपरेटिंग पे दिया, ऑपरेटिंग पे दिया ना, तो मैं आरओयू को डी रिकॉग्नाइज नहीं करूंगा, मैं रवि सर से जो मुझे रेंट मिलेगा वो मैं एसएलएम बुक करूंगा, सिंपल हो गया। जय सर ओरिजिनल लीज वाली चीजों को, इनकम एक्सपेंस असेट लायबिलिटी को सबलीज वाली इनकम एक्सपेंस असेट लायबिलिटी से सेट ऑफ नहीं करेंगे, कभी भी नहीं करेंगे, सेट ऑफ नहीं करेंगे। ये हो गया तुम्हारा sub lease. Sale and lease back. Sale and lease back क्या होता है? सेल एंड लीज बैक मतलब जहां पर मैं अपनी असेट को पहले बेच रहा हूं, फिर उसी पार्टी से अपनी असेट वही लीज पर वापस ले रहा हूं। तो यहां देखना पड़ेगा कि लीज पर अगर मैंने वापस लिया तो मैंने फाइनेंस लीज पर वापस ले लिया कि मैंने सिर्फ ऑपरेटिंग लीज पर लिया है। अगर मैंने फाइनेंस लीज पर वापस लिया है तो ये लीज है ही नहीं, ये सेल है ही नहीं, ये फालतू का ट्रांजेक्शन बस दिखावे का है, ये कोई सेल नहीं वही हुआ है। This is not a sale, this is just a borrowing arrangement. मैंने अपना असेट लेके असेट वापस ले लिया हमेशा के लिए, ये एक फाइनेंशियल अरेंजमेंट है। यहां मैं पैसे ले रहा हूं सामने वाले से, तो मैं बोरोइंग दिखाऊंगा और सामने वाला लेंडिंग दिखाएगा। बोरोइंग लेंडिंग की जो नॉर्मल अकाउंटिंग होती है वो होगी। पर अगर ये वाला केस है कि मैंने असेट दिया जिसका लाइफ है टेन इयर्स का, मैं असेट वापस ले रहा हूं लीज पे सिर्फ तीन साल के लिए, तो माना जाएगा कि हाँ मैंने सेल किया है। पर क्या माना जाएगा? मैंने सेल किया है सेवन ईयर वाला पार्ट, असेट का टेन ईयर्स का था ना, तो सेवन ईयर वाला पार्ट मैंने सेल किया है, थ्री ईयर वाला पार्ट मैंने रिटेन किया है। ठीक है, तो ये वाला पार्ट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। इसमें कैसे अकाउंटिंग करनी है? स्टेप नंबर वन बेटा, सेल एंड लीज बैक में सबसे सबसे जरूरी है रेशियो। ये सबसे ज्यादा जरूरी है रेशियो। सर ये रेशियो क्या होता है? Present value of lease payment divided by fair value of the asset. ये रेशियो क्यों जरूरी है? ये रेशियो जरूरी है गेन के दो हिस्से करने के लिए और आरओयू बुक करने के लिए। ये बेसिकली ट्रीट होता है रिटेन्ड पार्ट हमारा कितना है, लीज पेमेंट जितने पार्ट को मैं रिटेन कर रहा हूं उस, उसके लिए मैं रेंट भर रहा हूं, और fair value of the asset मतलब जो पूरे असेट की फेयर वैल्यू है जिसपे असेट बिकनी चाहिए। तो ये रेशियो इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले आपको ये रेशियो निकाल के रखना है। ठीक है, फिर आपको क्या करना है, calculate calculate the recognise lease liability. अब लीज लायबिलिटी को रिकॉग्नाइज करेंगे वही present value of lease payment पर। अब गेन, हाँ गेन कैसे निकलेगा? गेन निकालने का तरीका मैंने गेन निकालना सिखाया था, fair value minus carrying amount, चाहे कोई भी केस हो, fair value minus carrying amount. उस पूरे गेन को, उस पूरे गेन को आप दो हिस्सों में डिवाइड करोगे, gain on retained part, gain on transferred part. तो टोटल गेन के ऊपर जब तुम ये रेशियो लगाओगे तो ये आ जाएगा गेन ऑन रिटेन्ड पार्ट, और टोटल गेन में से वो गेन ऑन रिटेन्ड पार्ट हटाओगे तो तुम्हारा गेन ऑन ट्रांसफर्ड पार्ट आ जाएगा जिसको तुम बुक करोगे।
आरओयू असेट किसमें बुक करोगे? आरओयू असेट तुम बुक करोगे असेट आज की असेट की कैरिंग अमाउंट के प्रपोर्शन में। आज की असेट की जो कैरिंग अमाउंट है उसके ऊपर लगाओगे ये वाला रेशियो। तो अगेन बोल रहा हूं, ये रेशियो सबसे पहले निकाल के रख लो, present value of lease payment divided by fair value. ये रेशियो को तुम अप्लाई करो असेट की आज की कैरिंग अमाउंट पे, तुम्हारा आरओयू आ जाएगा। गेन लॉस मैंने शॉर्टकट बताया था, चाहो तो तुम गेन लॉस मत निकालो, एज अ बैलेंसिंग फिगर कर दो। निकालना है तो टोटल गेन निकालो सबसे पहले। टोटल गेन मतलब fair value minus carrying amount. Total gain में से रिटेन्ड पार्ट वाला गेन माइनस करो। रिटेन्ड पार्ट वाला गेन कैसे निकलेगा? Total gain multiply by ratio, gain आ जाएगा। लॉस है तो लॉस आ जाएगा, ठीक है। फिर हमने डिस्कस किए थे एंट्री कि भाई आज असेट को बेचकर कितना पैसा मिला, cash account debit account debit. ROU asset हमने कितना रिकॉर्ड किया प्रोपोर्शनेटली कैरिंग अमाउंट के प्रोपोर्शन में, रेशियो मल्टीप्लाई करके। पीपी जो हमारी असेट की आज की कैरिंग अमाउंट थी वो डी रिकॉग्नाइज हो गई। गेन हमने कितना रिकॉग्नाइज किया ऑन ट्रांसफर पार्ट और lease liability present value of lease payment पे, ठीक है। ये तो एंट्री नॉर्मल होनी होनी है। अलग से लोन अकाउंट भी क्रेडिट होगा, अलग से लोन अकाउंट क्रेडिट होगा। लोन अकाउंट क्रेडिट कब होगा? अगर मैंने असेट को सेल किया है दस लाख पे और असेट आज है सिर्फ आठ लाख पे, सोचो आज असेट आठ लाख की है, मैंने दस लाख में सेल किया है, सामने वाला पागल है क्या, मुझे वो दस लाख क्यों दे रहा है? दो लाख रुपए मुझे वो एक्स्ट्रा लोन के दे रहा है। हाँ, तो वो एक्स्ट्रा लोन माना जाएगा और उस लोन अमाउंट को मैं सेपरेटली रिकॉर्ड करूंगा और उस लोन अमाउंट को मैं लीज पेमेंट के प्रेजेंट वैल्यू से भी माइनस कर दूंगा क्योंकि वो सेपरेट लोन है, ठीक है। जबकि अगर उल्टा हो गया, आज असेट दस लाख की है, मैंने बेची आठ लाख में, तो क्या मैं, मैं पागल हूं क्या? नहीं, मैंने दस लाख में ही बेची है, पर सामने वाला मुझसे डीपी मांग रहा है, तो एक तरीके से नेट ऑफ कर दिया, तो मैं डिफरेंस अमाउंट को डाउन पेमेंट मानूंगा और डाउन पेमेंट को मैं आरओयू में जाके ऐड कर दूंगा क्योंकि तुम्हें पता है कि डाउन पेमेंट को हम ऐड करते हैं। I hope आपको ये पोर्शन समझ में आ गया होगा। और अगर सेल करके फाइनेंस लीज पर ले लिया तो, तो ये बोरोइंग अरेंजमेंट हो गया। उसके ऊपर मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था, example 11। That's it. Last but not the least, transition provision. Transition provision हमने क्या डिस्कस किया था, यहां से डिस्कस किया था। सबसे पहले तो प्रैक्टिकल एक्सपीडियंट शॉर्टकट दिया गया है कि ट्रांजिशन प्रोविजन का मतलब होता है कि तुम पहले एएस लगा रहे थे, अब तुम IND AS में आ रहे हो। तो IND AS में आते हो जो तुम्हारी एग्जिस्टिंग लीज चल रही है जिसके ऊपर एएस लग चुका है, तुम उसके ऊपर 116 की लीज की डेफिनेशन अप्लाई मत, मत करो, तुम उसको बाय डिफॉल्ट लीज मान लो एज पर 116। ये लेसी को शॉर्टकट दिया गया है। एएस 19 मतलब प्रीवियस गैप में तुमने क्या करके रखा होगा, या तो तुमने पहले ऑपरेटिंग मानी होगी या तो तुमने पहले फाइनेंस मानी होगी एज अ लेसी। पर अब तुम्हें क्या करना है, अब तो तुम लेसी हो तो तुम्हें तो सिर्फ आरओयू और लीज लायबिलिटी की अकाउंटिंग करनी है। तुम्हें यहां पर दो ऑप्शन दिए जा रहे हैं, या तो तुम फुल रिट्रोस्पेक्टिव अप्रोच अप्लाई करो या तो तुम मॉडिफाइड रिट्रोस्पेक्टिव अप्रोच अप्लाई करो। मोस्टली लोग मॉडिफाइड ही करते हैं। फुल मतलब अरे भैया जिस दिन तुम्हारी लीज शुरू हुई थी ना उस दिन से पूरा 116 उस दिन से लगा लो, सब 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 वहीं से, सब वहीं से, और वहां पे लगा के उनको आज की वैल्यू क्या होनी चाहिए थी आरओयू की और लीज लायबिलिटी की, वो बुक करो।
और अगर वहां कोई डिफरेंस आ जाए तो रिटेन्ड अर्निंग में ले जाना, बस यही है। डिस्काउंटिंग भी उसी टाइम का, सब सब सब। मान लो 10 साल पुरानी लीज है तो 10 साल पहले लीज लायबिलिटी निकालते तो कितनी निकालते, आरओयू निकालते तो कितनी निकालते, तो उस आरओयू को डेप्रिशिएट करते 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 आज कितना आता, लीज लायबिलिटी के वो टेबल बना के आज कितना आता उस पर बुक करो, और जो डिफरेंस आएगा गेन लॉस को रिटेन अर्निंग में डाल दो। That is called full retrospective approach. Modified retrospective approach, पहले से ही उसने फाइनेंस लीज मानी रखी थी, बढ़िया है, तो तुम्हारी बुक्स में तो ऑलरेडी लीज लायबिलिटी चल रहा होगा, पहले से चल रहा होगा, बस आरओयू असेट का नाम बदल दो, तो carrying amount of ROU asset and lease liability in current year will be equal to the carrying amount of lease asset as per the previous year. अरे तुम तो पहले से ही फाइनेंस लीज मान के बैठे थे, तो तुम्हारा वही कंटिन्यू करो, बस नाम बदल दो, आरओयू नाम कर दो। तुम्हारी पहले ऑपरेटिंग थी तो तुम्हारी बुक्स में कोई लीज लायबिलिटी और आरओयू असेट नहीं दिख रहा है, पर अब तो दिखना पड़ेगा, तो क्या करोगे, पुराने फिगर्स रीस्टेट करने की जरूरत नहीं है। लीज लायबिलिटी कैसे निकालोगे, पीछे जाने की जरूरत नहीं है। अब कितने रिमेनिंग पेमेंट बचे उन पेमेंट का आज का प्रेजेंट वैल्यू निकाल लो, आज का प्रेजेंट वैल्यू निकाल लो, और डिस्काउंटिंग रेट भी आज का ले लो at the rate of adoption. ये आ गई तुम्हारी लीज लायबिलिटी। आरओयू, आरओयू के लिए दो ऑप्शन है, पहले दूसरा ऑप्शन बोलूंगा, आरओयू को ऊपर वाली लीज लायबिलिटी के बराबर मान लो, खत्म। मोस्टली लोग यही करते हैं। यहां एक और ऑप्शन है कि आरओयू तुम्हारा शुरू से अगर तुम निकालते, यही वाला, ये वाला, ये वाला, इसके हिसाब से तुम अगर आरओयू निकालते तो तुम्हारा आरओयू कितना आना चाहिए था आज डेप्रिशिएट हो होके हो होके हो होके वो करो, और वो उस पर रिकॉर्ड करोगे तो डिफरेंस आएगा, डिफरेंस आएगा तो रिटेन हो जाएगा। That's it. तो ये है तुम्हारा transition approach. So guys this was Ind AS 116। I believe आपको IND AS 116 का एक revision में कंपाइल अप हो गया होगा, और ये कंपाइल अप से आपका एक कॉन्फिडेंस बूस्टअप हो जाना चाहिए कि हाँ यार चीजें जो बड़ा भले बड़ा बड़ा सा स्टैंडर्ड है पर ऐसे ही है, कुछ खास नहीं है। और मैं आपको एक बात बताऊं, मैं बार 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 क्यों बोलता रहता हूं, आपने शायद ध्यान दिया होगा कि सर इजी है, इजी है, मैं बार बार बोलता हूं इजी है, मैं बोल रहा हूं ना इजी है तो आप सच में उसको इजी मानोगे। अगर मैंने आपको डराना शुरू कर दिया, अरे भाई ये वाला IND AS तो खतरनाक है, ये खतरनाक है, तो आपका माइंडसेट ही वैसा हो जाएगा, आप भी बोलोगे हाँ यार है तो खतरनाक। और सिंपल सा मैं सच बता रहा हूं, कुछ खास नहीं है, दो चार चीजों को बस थोड़ा सा ध्यान देना है, बाकी पूरा स्टैंडर्ड इजी है, आराम से हो जाएगा, ठीक है। सो गाइस I believe आपका ये IND AS बहुत अच्छे से हो रखा है। कल मिलते हैं हम अगली क्लास में सुबह सवा सात बजे नए टॉपिक के साथ, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, थोड़ा जल्दी में हूं, बाय बाय, टेक केयर, जय माता दी, लव you all.